Okay, hello everyone, welcome to Unacademy. My name is Talvir Singh और स्वागत है सभी का आज के session में। सो प्लीज एक बार सारे बच्चे मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि हम लाइव हो गए हैं, और Special class में अगर देख रहे हो वहां पे भी मुझे बता दीजिए, और अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो वहां पे भी आप मुझे बता दीजिए, मैं दोनों जगह पे चेक कर लेता हूँ। ओके, फाइनली आज हमारा यूट्यूब स्ट्रीम चल गया है, कल किसी वजह से नहीं चला था। ओके, ओ भाई साहब बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं आज, क्योंकि ये धमाका करने वाले हैं हम आप लोगों के लिए। एक मिनट बस थोड़ा सा सबको आ जाने दीजिए, क्योंकि सब आ जाएंगे तो पढ़ाने में भी मजा आएगा, किसी का कुछ मिस नहीं होगा। तो बस कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि इसके बाद हमारी जो प्लेन है वो बस उड़ते ही जाएगी, उड़ते ही जाएगी, उड़ते ही जाएगी, उड़ते ही जाएगी। तो जल्दी से आ जाइए सारे के सारे स्टूडेंट। मैं बहुत सारे बच्चों को देख पा रहा हूं दोनों ही जगह पर, Unacademy पे भी और यूट्यूब पे भी। सर आप कॉमर्स का लिंक नहीं दे, बेटा मैंने टेलीग्राम पे दिया है, उसमें कॉमर्स के मॉडल्स हैं। चलिए शुरू करते हैं बेटा। तो देखो ये क्लास बेटा दोनों जगह पे हो रही है, लेकिन यूट्यूब पे आप सिर्फ इसकी वीडियो देख सकते हो। Unacademy पे आओगे तो आप इसकी वीडियो भी देख सकते हो, आप डाउट्स भी पूछ सकते हो, आप पोल पे आंसर भी कर सकते हो, सबसे बड़ी चीज पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो ऊपर आपको एक पिन्ड कमेंट दिखेगा, उस पर क्लिक करके सीधा Unacademy ऐप पे आ जाइए, यहाँ पे आके मुझे फॉलो कर लीजिए। अगर क्लास को ओपन करने के लिए कोई कोड मांगता है तो उसके लिए तलवीर एस रेफरल कोड का इस्तेमाल करके क्लास को ओपन कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि क्यों क्यों आप लोगों को PYQ को फोकस करना चाहिए था, क्यों आप लोगों को मेरी डेली वन क्वेश्चन वाली सीरीज को फॉलो करना चाहिए था, क्यों आप लोगों को 12-12 घंटे की मैराथन क्लासेस को देखना चाहिए था। हर चीज मैं आप लोगों को आज यहां पर बताने वाला हूं। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो बेटा ये हमारी अगले आठ दिन तक क्लासेस होने वाली है, हर रोज बस शाम को सवा सात बजे से लेके सवा साढ़े आठ बजे तक आपने कुछ नहीं करना, ठीक है। आपने बस मेरे साथ आना है, पूरे का पूरा पेपर आपका क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा। सारे के सारे मेन मेन कंसेप्ट मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, क्योंकि एक अलग तरीके से मैं क्लासेस को कंडक्ट करने वाला हूं। तो हर रोज ये क्लास होगी, कल रिसर्च की, आईसीटी की, कोई बीच में ब्रेक नहीं है। <clears throat> उसके साथ साथ अगर आपने Unacademy पे फॉलो नहीं किया, फॉलो जरूर कर लीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी पेपर वन पेपर टू की क्लासेस की। और अगर आप Subscription लेना चाहते हो तो जून के लिए हमारे कोर्सेज वो ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। जून और दिसंबर के लिए पढ़ना चाहते हो तो आप Unacademy पर सब्सक्राइब कर सकते हो, रेफरल कोड आप लोगों के सामने लिखा हुआ है। और free classes मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया, अगले आठ दिन लगातार इसी टाइम पे आप लोगों को मैं यहाँ पे मिलूंगा। आपको मेरा मुंह देखना पड़ेगा, आपको मुझे बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन क्या कर सकते हैं, अच्छी चीजों के लिए बुरी चीजों को बर्दाश्त करना पड़ता है। जेआरएफ के लिए कम से कम मुझे तो बर्दाश्त कर ही सकते हो। चलिए एक बार सारे बच्चे थम्स अप देके बताएं मेरे को कि yes sir we are ready for the class.
इसकी पीडीएफ आपको क्लास की रिकॉर्डिंग के बाद मिल जाएगी Unacademy पे। यस, रेडी, ओके, चलिए। तो <clears throat> यूनिट इज Teaching Aptitude. इस बार मैं थोड़ा सा अलग तरीके से आप लोगों को कुछ बातें बताने वाला हूं जो कि आप लोगों ने नोट डाउन करनी। देखिए, जो पहली स्लाइड पे मैं लिखने वाला हूं ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस वजह से इस स्लाइड पे मैं जो कुछ भी लिखूंगा वो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, अभी आपके एग्जाम की शीट्स आउट नहीं हुई हैं। टोटल 33 शिफ्ट्स में एग्जाम हुआ है, मैंने आप लोगों को बताया था। तो उसकी एडमिट कार्ड मैंने ऑलरेडी कलेक्ट कर लिए हैं। जैसे ही एग्जाम की शीट्स आउट हो जाएंगी मैं आपको वो प्रॉपरली टाइप करके आंसर की के साथ है वो प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन जितना हमारा बच्चों से डिस्कशन हुआ है, जितना हमें बच्चों ने बताया है, उसके बेसिस पे जो चीज मैं ऑब्जर्व कर पा रहा हूं उसके हिसाब से मैं आप लोगों को <clears throat> सुपर सेवन करके हर यूनिट के सुपर सेवन, सुपर सेवन का मतलब कि मैंने जितने भी शिफ्ट्स का एनालिसिस किया, मतलब ऑलमोस्ट हर शिफ्ट के बाद बच्चों के क्वेश्चंस आ रहे थे, तो मैंने बहुत डिटेल में, एक वीक हो गया मुझे ये काम करते हुए, तो मैंने सात टॉपिक हर यूनिट के निकाले हैं। इसको अपनी यूनिट के सिलेबस वाली उस पे पेज पे ही लिख लीजिएगा, क्योंकि ये वो टॉपिक है जो अब ट्रेंडिंग में है। टाइम के साथ चीजें चेंज हो रही हैं, लेकिन अभी जो मैं सात टॉपिक्स आपको बताने वाला हूं ये वो वाले टॉपिक हैं जो आएंगे ही आएंगे। मतलब टाइम के साथ ट्रेंड चेंज हो रहा है। जैसे पहले होता था लेवल्स वगैरह पूछे जाते थे, हम ज्यादा पढ़ाते थे, अब वो चीजें थोड़ी सी चेंज हो गई हैं, थोड़ी सी आगे लेवल पे पहुंच चुकी है। नो डाउट उसके अंदर पुरानी कुछ चीजें भी हैं, लेकिन कुछ ना कुछ नई चीजें जो आई हैं उस पर आपने ध्यान दें। उसमें से सबसे पहला है कैरेक्टरिस्टिक्स। अब बोलोगे सर टीचिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स तो हमें पता है, मुझे मालूम है, लेकिन ये टीचर के नहीं है। ये कैरेक्टरिस्टिक्स है हर चीज के, लर्नर के, चाहे वो एडोलसेंट हो, लर्नर के। अब प्रॉब्लम क्या है, क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, आप लोगों को एक लिस्ट दी जाती है, आप लोगों को एक सिचुएशन दी जाती है, आपसे पूछा जाता है कि एक बच्चा है, जैसे मैं आपसे पूछूं कि कुछ आपका एक आउटबर्स्ट हो जाता है, है ना। जैसे कई बार क्या होता है, कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं कि आप कुछ इमोशनली वीक होते हो, कई बार कुछ ऐसी सिचुएशन होती है एकदम से आउटबर्स्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो आउटबर्स्ट हो रहा है, अब देखो किस कहां से चीजों को कहां पे रिलेट किया जा रहा है। जो आउटबर्स्ट हो रहा है बच्चे का, वो उसका कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसका फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसका मेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स का, उसका कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर उसका एकेडमिक कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर इमोशनल है। आप लोगों को सीधा पता है कि सर अगर वो कुछ ऐसा आउटबर्स्ट टाइप हो रहा है तो वो उसके इमोशन से रिलेटेड है। और ये एक क्वेश्चन नहीं है, इससे इससे रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चन हैं वो आपसे पूछे गए हैं। तो आप लोगों को ये पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, बस आपको इसके लिए PYQ का सारे एनालिसिस करने का, अच्छे से क्वेश्चन बनाने का, और उसके बाद समझने की कोशिश कीजिए कि उस कैरेक्टरिस्टिक्स को अगर बेस बना के पूछा जा रहा है तो उससे क्या इंपॉर्टेंस हो जाता है। ठीक है जी। दूसरा टॉपिक जो हर बार हमेशा ट्रेंडिंग में रहता है, दैट इज इवैल्यूएशन। इसको तो आप किसी भी तरीके से मिस नहीं कर सकते, लेकिन इस बार क्या कर दिया गया है, इवैल्यूएशन को थोड़ा सा किसी किसी क्वेश्चन में आईसीटी के साथ क्या कर दिया गया है, रिलेट कर दिया गया है। मतलब इवैल्यूएशन तो पढ़ना ही है और इसके अंदर टेस्ट भी साथ में मेंशन कर लीजिए। इवैल्यूएशन टेस्ट, पहले टेस्ट कम पूछे जाते थे बेटा, लेकिन अब ये सारे टेस्ट आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे कि अचीवमेंट टेस्ट कौन से होते हैं, एप्टीट्यूड टेस्ट कौन से होते हैं, हाई परफॉर्मेंस टेस्ट कौन से होते हैं, टिपिकल टेस्ट कौन से होते हैं, परफॉर्मेंस से रिलेटेड टेस्ट कौन से होते हैं। हर तरीके के टेस्ट को आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। और उन टेस्ट को आजकल जो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है उसके साथ रिलेट करके पूछा जा रहा है। किसके साथ रिलेट कर, जो आईसीटी के टूल्स हैं कि जो ऑनलाइन इवैल्यूएशन की जाएगी तो अच्छा है, दूसरा है उसमें बुरा है, मतलब अलग अलग तरीके। देखो अब ऐसा नहीं है कि ये सारा, बाकी तो जब शीट्स आएगी तब पता चलेगा, लेकिन मैं आपको बेसिक आइडिया दे रहा हूं जो मैंने अपने एनालिसिस से बताया, ठीक है। अब इसके अलावा हो सकता है मेरे से कुछ टॉपिक मिस भी हुए हो, लेकिन मैंने सुपर सेवन टॉपिक्स जो निकाले हैं उसके अंदर ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तीसरा, तीसरा फीचर्स, तीसरा एक टॉपिक जिसको मतलब मैं हमेशा से बहुत डिटेल में पढ़ाया और अभी भी मैं बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं, वो है आप लोगों का लर्निंग। और लर्निंग में भी अब लर्निंग पे ना फोकस करके ज्यादा लर्निंग की थ्योरीज पे फोकस किया जा रहा है, नई नई थ्योरीज पूछी जा रही हैं। तो इस वजह से PYQ में जितनी भी थ्योरीज आई हैं वो सब आपको पढ़नी पड़ेगी, चाहे वो पियाजे की थ्योरी हो, वो ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी हो, चाहे वो मास्लो की नीड हायरार्की थ्योरी हो, चाहे वो एक्सपीरियंशियल लर्निंग हो, चाहे वो आइकॉनिक अप्रोच, किसी भी तरीके की डिस्कवरी लर्निंग हो, हर चीज को आपको पढ़ना पड़ेगा। मतलब वो जो सीडीपी वाले वो जो टेट वगैरह का एग्जाम देते हैं, वहां पर जो चाइल्ड साइकोलॉजी से रिलेटेड चीजें आती है ना, चाइल्ड मेंटालिटी, मेंटालिटी से चीजें आती हैं, वो यहाँ पे इसमें थ्योरीज भी लिख लो और साथ ही साथ एक और चीज भी लिख लो, मॉडल्स। मैं इस पे, इस पे ना आप लोगों को स्टार लगा रहा हूं क्योंकि अभी मैं बहुत बड़ी सीरीज इसके लिए लेके आ रहा हूं, ठीक है, आप लोगों की सुविधा के लिए ये वाला टॉपिक क्योंकि मैंने देख लिया है ये टॉपिक बच्चों से कवर नहीं हो पा रहा है, इसके लिए आपको मेरी हेल्प की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो इसके लिए मैं एक लंबी सीरीज लेके आ रहा हूं, लेकिन मैं उसमें वो टॉपिक्स को, थ्योरीज को पहले कवर करवाऊंगा जो नई आई हैं, जो हमने नहीं पढ़ी है, ठीक है। जैसे पियाजे की थ्योरी है वो आप लोगों ने पढ़ी हुई है, अब अभी कोलवर की मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी है वो मैंने आपको रिसेंटली पढ़ाई थी, सिप मॉडल मैंने आपको रिसेंटली पढ़ाया था, तो मैं उसको नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, हमारे पास टाइम कम है, सिर्फ नब्बे दिन का टाइम है। तो मैं उन चीजों पे फोकस करना चाहूंगा जो इस बार नहीं आई हैं और जो मैंने 25 के करीब आपको टॉपिक्स दिए थे उसको भी थोड़ा-थोड़ा मैं आपको साथ में रिकॉल करवाते रहूं।
मतलब लर्निंग थ्योरीज और मॉडल्स। अब इसमें मॉडल्स ये अलग से नहीं है, लर्निंग के मॉडल समझ लो, थ्योरीज के मॉडल समझ लो, किसी भी तरीके के मॉडल्स को समझ लीजिए। चौथा, आप लोगों को याद होगा मैंने मतलब फोर्थ, फोर्थ फेज के बाद फिफ्थ फेज में जाने से पहले, ठीक है, फोर्थ फेज में, फोर्थ फेज के जब एडमिट कार्ड आए थे, फिफ्थ फेज, फोर्थ और फिफ्थ फेज के एग्जाम बाकी थे, वहां पर मैंने आप लोगों को एक टॉपिक बताया था। उस, वो टॉपिक एक लाइन का है, लेकिन मैंने देखा है उस टॉपिक को एनटीए ने इतने सारे क्वेश्चन फ्रेम किया, आई, आई नेवर एक्सपेक्टेड कि इस एक चार्ट की हेल्प से या इस सिंगल टॉपिक की हेल्प से लोगों से इतने सारे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। वो कौन सा है? वो क्वेश्चन था टीचर एंड लर्नर सेंट्रिक। अब इस सेंट्रिक में मतलब समझ रहे हो ना, इसके अंदर टीचिंग लर्निंग सेंट्रिक के अप्रोचेस, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके मॉडल्स, उनके मेथड्स, ये एक पूरा टॉपिक बन गया। ये क्या हो गया? ये पूरा ही टॉपिक बन गया। अब किसी सब, जैसे देखो मैं आपसे पूछता हूं कि डेमोन्स्ट्रेशन है, मैंने आपसे पूछा डेमोन्स्ट्रेशन क्या है, अब बोलो सर डेमोन्स्ट्रेशन बताओ, आपसे मैं पूछ रहा हूं कि डेमोन्स्ट्रेशन टीचर सेंट्रिक है या स्टूडेंट सेंट्रिक है, बताओ। टीचर सेंट्रिक, ऑब्वियसली बात है टीचर सेंट्रिक है। क्यों? क्योंकि अगर मैं आप लोगों को यहां पर कुछ समझा रहा हूं, कुछ करके दिखा रहा हूं, ठीक है, तो वो मेरा रोल उसमें ज्यादा। मैंने आपको इसका बहुत सिंपल तरीका, बहुत बेसिक सा मैंने आप लोगों को फंडा समझाया था कि आप लोगों ने इस चीज पे ध्यान देना है कि जो भी एक्टिविटी हो रही है, ध्यान से सुनो मेरी बात को, मैंने आपको एक सिंपल बेसिक तरीका समझाया, सुनो ध्यान से सुनो मेरी बात को। आप लोगों को एक सिचुएशन दी हुई है, एक्स वाई जेड कुछ भी है, चाहे वो कोई टीचिंग का मॉडल है, कोई सर्कमस्टांसेस है, कोई सिचुएशन है, आप लोगों ने उसमें एक चीज को फिक्स करना है। आपने सिर्फ ये देखना है कि उसके अंदर स्टूडेंट का रोल ज्यादा है या टीचर का रोल ज्यादा है। यस और मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। मैंने पूछा आपको डेमोन्स्ट्रेशन, चलो लेक्चर की बात करते हैं। लेक्चर बताओ टीचर सेंट्रिक है या स्टूडेंट सेंट्रिक है? ऑब्वियसली बात है चॉक एंड टॉक मेथड उसको बोल देते हैं, लेक्चर दे रहा हूं, आप लोगों को सुन रहा है, मतलब एक तरीके से वन वे कम्युनिकेशन हो जाता है। लेकिन अगर मैं इसी को थोड़ा सा चेंज कर दूं, मैं आपको बोलूं inquiry method, heuristic method, heuristic method कौन सा मेथड है? Heuristic method, I found, I found, eureka eureka, कौन सा मेथड है? स्टूडेंट सेंट्रिक, क्योंकि आपको पता है कि I found, teacher did not found, teacher ने नहीं ढूंढा है, वो स्टूडेंट के अंदर एक क्यूरियोसिटी पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि तुम ढूंढो भाई, तुम, तुम, तुम सोचो इस चीज के बारे में। Are you getting the point? So this is something जो कि एक ऐसा टॉपिक है जिसको आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर रहे। देखो मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरीके से ट्रेंड चेंज हो रहा है ना, आपको ऐसा एनालिसिस पूरे यूट्यूब के क्या एनटीए कैटेगरी में पढ़ाने वाले किसी भी टीचर का नहीं मिलेगा, मैं आपको लिख के दे सकता हूं। इस एनालिसिस से आप लोगों के लिए एक ऐसा रोड मैप तैयार हो जाएगा अगले 90 दिन के लिए, आपको पता रहेगा कि मेरे को एग्जाम में अपना दिमाग किस तरीके से फिक्स करना है।
देखो मैं आपको बता रहा हूं, हम आज से पांच छह साल पहले जब हमने इस एग्जाम को क्रैक किया, मैं खुद बोलता हूं, मैं बहुत ऑनेस्ट हूं अपने प्रोफेशन को लेके, मैं ये बोलता हूं कि आज के टाइम पे अगर हम इस एग्जाम को दे रहे होते तो ये हमारे लिए भी उतना ही डिफिकल्ट हो जाता। हमने एग्जाम दिया, सही टाइम पे दे दिया, ऑफलाइन था, है ना, तो पेपर ही तीन घंटे में खत्म हो जाता है। हमारे टाइम पे ऑफलाइन होता था, मैडम जी थोड़े से रह गए, मैडम जी थोड़े, मैडम मैडम मैडम, ऐसे ऐसे करके हमें तो पांच दस मिनट ज्यादा भी मिल जाते थे। लेकिन आपके पास तो वो भी मौका नहीं है। हमारे पास कुछ अलग सिनेरियो था, आप लोगों के पास अलग सिनेरियो है। हमारे पास रिसोर्सेज की कमी थी, आपके पास रिसोर्सेज की कमी नहीं है। हमारे टाइम पे डिस्ट्रैक्शंस कम थी, आपके पास डिस्ट्रैक्शन ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं बैलेंस हो गया। लेकिन एक बात जो मैं ऑब्जर्व की है, जो मैं आपको बता रहा हूं, और एनटीए कैटेगरी में पढ़ाने वाला हर टीचर बताएगा, वो ये जरूर बताएगा बेटा कि उस टाइम पे एग्जाम का जो लेवल था वो अब बहुत ज्यादा इंक्रीज हो चुका है। उस टाइम पे लोग तुक्कों से भी पास हो जाते थे, उस टाइम पे पेपर भी आसान आता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। जैसे जैसे आप 230 तक जाओगे, 2030 तक, 2030 तक ये चीजें ऐसी फॉलो होंगी। हो सकता है 2030 के बाद इस एग्जाम का पूरा पैटर्न ही चेंज हो जाए, ठीक है, तब तक तो आप निकल जाओगे। ऑब्वियसली बात है 2030 तक ये धीरे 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 लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो बेटा इस टॉपिक पे आप लोगों ने खास ध्यान देना है। अब इसके अंदर टीचिंग के मेथड्स भी आ जाएंगे, टीचिंग की अप्रोचेस भी आ जाएगी, सब कुछ आ जाएगा। उनको ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, समझ में आ जाएंगी। <clears throat> चौथा, पांचवा एक टॉपिक जो कि अभी तक जितने भी मैंने टॉपिक बताए हैं वो आप लोगों को सारे कंसेप्चुअल टॉपिक बताए हैं। एक है that is choice based credit system. Choice based credit system मैंने आपको एग्जाम से जस्ट दो तीन दिन पहले इसके कोर्सेज पढ़ाए थे, अगर आप लोगों को याद हो। मतलब अभी तक टीचिंग में से स्टैटिक पोर्शन कम आ रहा था, लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है जो इस बार भी ट्रेंडिंग में रहा। देखो ये टॉपिक ना 2020 तक कभी नहीं पूछा गया था, ये टॉपिक 2020 तक कभी नहीं पूछा गया था। ये टॉपिक की शुरुआत हुई है, इस टॉपिक को इंट्रोड्यूस किया गया था यूजीसी के द्वारा, और इस टॉपिक को सबसे ज्यादा पूछे जाना वाला क्या था, इस टॉपिक को सबसे पहली बार पूछा गया 2021 में, और तब से ये लगातार पूछा जा रहा है। और ये बिल्कुल इतना सा टॉपिक है, बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है। ये टॉपिक क्या है, ये बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, बस आप लोगों को चार पांच चीजें हैं वो पढ़नी है, चार पांच चीजें वो आप लोगों को पढ़नी है। एक पुराना टॉपिक जो आप लोगों ने पहले भी पढ़ा है, अब उसको ना मैं एक क्या बोलते हैं उसको <clears throat> एक अम्ब्रेला टर्म की तरह बताऊंगा, उसको ना मैं टीचिंग ही लिखूंगा, उसको मैं टीचिंग कॉन्टिनम। अब इस टीचिंग कॉन्टिनम के अंदर मेरे पास सब कुछ आ जाएगा। टीचिंग कॉन्टिनम में क्या आ जाता है सर, मेरे पास लर्निंग भी आ जाएगा, सर मेरे पास इंडोक्ट्रिनेशन भी आ जाएगा, इंस्ट्रक्शंस भी आ जाएगा, टीचिंग के लेवल्स भी आ जाएंगे, पीएच कंटिनम्स भी आ जाएंगे, सब कुछ हो जाएगा। क्लियर है? किसी को इस बात में कोई दिक्कत?
ये समझ रहे हो ना? तो ये तो स्टार्टिंग में आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। और सातवां जो एक टॉपिक आजकल आप लोगों से पूछा जा रहा है, वो तो जैसे ये वाला था ना इधर, इसमें इवैल्यूएशन को आईसीटी से रिलेट किया था, यहां पर टीचिंग एक ऐसा trend, teaching plus learning plus ICT, ये एकदम से मतलब इतना गॉड लेवल क्वेश्चन बन जाता है ना, एक ऐसा क्वेश्चन <laughs> जिसमें टीचिंग को पहले लर्निंग से रिलेट किया जा रहा है, फिर उस लर्निंग को जाके आईसीटी से रिलेट किया जा रहा है, या रिवर्स ऑर्डर में जाता है, पहले आईसीटी को लर्निंग के साथ रिलेट किया जा रहा है, फिर लर्निंग को आगे टीचिंग से, मतलब गॉड लेवल क्वेश्चन। इसको मैंने लास्ट में इसी वजह से रखा है क्योंकि इस क्वेश्चन में मतलब इवन के टीचर भी कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो जब आपके सामने सिंगल लाइन क्वेश्चन होते हैं, असर्शन रीजन क्वेश्चन होते हैं, नो डाउट हमें भी सब कुछ चीजें नहीं आती हैं, हम भी चीजों को समझ के चीजों को पढ़ाते हैं आपको, लेकिन इतना जरूर पढ़ा देते हैं कि आप उसको पेपर में जाके सॉल्व कर लेते हो। लेकिन इस तरीके के क्वेश्चन जिसमें तीन चार का मतलब समझ रहे हो ना, ब्लेंड टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। अब क्या होता था पहले, हम क्या करते थे बेटा, पहले हम बच्चों को यह भी बोल देते थे कि बेटा आप कुछ चीजों को छोड़ के भी जा सकते हो, लेकिन अब एनटीए इतना चालाक हो गया है ना, यू आर चालाक ब्रो, इतना ज्यादा चालाक हो गया है कि उसने ना यूनिट्स को कंबाइन कर दिया। वो आईसीटी के साथ टीचिंग को लेके आ रहा है, टीचिंग के साथ कम्युनिकेशन, मतलब आप दो स्टेटमेंट दे रखी है, कम्युनिकेशन होना था छोड़ दिया सर कोई दिक्कत नहीं है, मैंने कहा ठीक है, लेकिन क्वेश्चन में एक लाइन टीचिंग की पूछी है, दूसरी कम्युनिकेशन की, अब एक लाइन का तो फैसला हो गया, दूसरे के चक्कर में वो भी गलत हो गया। तो मतलब समझ रहे हो ना, जो कॉम्बिनेशन बन के आ रहे हैं चीजें। अब मैं इसमें भी ये भी ठीक है, आते आते साथ में ये भी आपको चीज बता ही देता हूँ, प्लीज ये भी लिख दीजिए, पता नहीं कहां से दिमाग में आ गई। This is this is the unique thing जो अभी ज्यादातर 2021 से ही देखने को मिली है, उससे पहले ये देखने को नहीं मिली थी, ठीक है। ये सात टॉपिक आप लिख लीजिए, ऐसा नहीं है कि आपने बाकी चीजों को नहीं पढ़ना बेटा, लेकिन ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा आप दिमाग में रखिए। लेकिन उसके साथ साथ एक चीज जो आप लोगों ने ध्यान में रखनी वो क्या है कि टीचिंग का किसके साथ कॉम्बिनेशन पूछा जा रहा है। टीचिंग का सबसे ज्यादा कॉम्बिनेशन किसके साथ पूछा जाता है, आईसीटी के साथ। याद रखिए टीचिंग और आईसीटी को रिलेट करके, मतलब इस आईसीटी का मतलब इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी नहीं है, ये पूरी आईसीटी यूनिट है कि मतलब मैं आईसीटी का इस्तेमाल कैसे कर रहा हूं अपनी टीचिंग को एनहांस करने के लिए, मैं अपनी टीचिंग का इस्तेमाल कैसे कर रहा हूं, या मैं आईसीटी के कौन-कौन से टूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूं क्या करने के लिए, अपने टीचिंग को इंप्रूव करने के लिए। पहली बात ये। दूसरा, इसके अंदर जो चीज आ रही है वो आ रही है, ये पहले होता था, आजकल कम पूछा जा रहा है, लेकिन आजकल भी पूछा जाता है, ये क्लासरूम कम्युनिकेशन, क्योंकि कम्युनिकेशन ना कहीं ना कहीं टीचिंग के साथ डायरेक्ट जुड़ी हुई यूनिट है, क्योंकि विदाउट कम्युनिकेशन हमारा टीचिंग पॉसिबल नहीं है।
विदाउट टीचिंग तो कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं है। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, टीचिंग के साथ साथ कम्युनिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्लासरूम कम्युनिकेशन। जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया था कि <clears throat> एक सिंपल स्टेटमेंट का आंसर दीजिए मुझे, यस और नो बताओ कि क्लास में रिपीटेशन होना चाहिए या नहीं, ट्रू और फॉल्स करो। मैं बोलता हूं कि क्लास में रेपिटेशन होना चाहिए, यस और नो। मैं, मुझे पता है क्वेश्चन ये सही नहीं है, लेकिन मैं आपके व्यू समझना चाहता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको समझाऊंगा कि इस तरीके की चीजों को डील कैसे करना है। बहुत सारी चीजें कॉमन सेंस डेवलप करनी पड़ेगी। एटलीस्ट तीन महीने के अंदर मैं आपके अंदर इतना कॉमन सेंस तो डेवलप कर दूंगा कि आपको क्वेश्चन हर समझ आ जाएगा, सारे क्वेश्चन आप लोगों को समझ आएंगे। ओके ठीक है जी, तो ये चौरानवे परसेंट है तो छह परसेंट। अब कंसेप्ट ये था कि सर हमें रिपीट करना चाहिए या नहीं, ध्यान से सुनो, रिपीट करना चाहिए या नहीं। अब पहली बात, अरे भैया तू कहां से खुल गया, रिपीट करना चाहिए या नहीं, पहली स्टेटमेंट है यस, रेपिटेशन होनी जरूरी है, रेपिटेशन होनी जरूरी है। लेकिन इस स्टेटमेंट को गलत साबित करने के लिए मेरे को एक लाइन और ऐड करनी पड़ेगी कि क्लास के अंदर मैं रिपीट तो करूंगा, लेकिन मेरा जो रेपिटेशन का तरीका है वो हर बार चेंज हो जाएगा। यस और नो? मतलब मैंने सपोज करो आपको पढ़ाया टीचिंग, मैं एक लाइन बोल रहा हूं, टीचिंग लीड्स टू लर्निंग, एक सिंपल है, प्लीज एग्जांपल समझिएगा क्योंकि टीचिंग में एग्जांपल्स बहुत जरूरी है। मैंने एक सिंपल लाइन बोली, टीचिंग लीड्स टू लर्निंग, ठीक है, ये एक मेरा कॉन्सेप्ट है, टीचिंग लीड्स टू लर्निंग। अब मैं इसी चीज को हर तीसरे क्वेश्चन के बाद बोलूं, teaching leads to learning, teaching leads to learning, teaching leads to learning, teaching leads to learning, और मैं ये बोलूं कि मैं तो बच्चों को क्लास में चीजें याद करवा रहा हूं, मैं तो बच्चों को क्लास में इतनी बार रिपीट कर देता हूं कि याद हो जाता है। No, this is not repetition, this is nonsense. ये नॉनसेंस है। अगर कोई ऐसे पढ़ा रहा है तो उसे पढ़ाना नहीं आता। अगर वो सेम चीज को सेम तरीके से ही रिपीट कर रहा है, ये गलत हो जाएगा। अब कभी मेरे को फिर अगर दूसरी बार मैं आपको बताऊंगा ना, तो मैं अभी मैंने बोला टीचिंग लीड्स टू लर्निंग, देखिए दूसरे बार मेरे को क्या बताना पड़ेगा कि बेटा जो लर्निंग होती है ना वो इसी वजह से होती है क्योंकि उसको पुश करने के लिए टीचिंग का अपना एक रोल है। दूसरा तरीका ये मैंने बोल दिया, और तीसरे तरीके में ये बोल दिया कि बेटा अगर लर्निंग इफेक्टिव हो जाएगी ना तो डेफिनेटली उससे, सॉरी टीचिंग इफेक्टिव हो जाएगी ना तो उससे लर्निंग भी अपने आप क्या हो जाएगी, इफेक्टिव हो जाएगी, आप ज्यादा अच्छे तरीके से सीख पाओगे, टीचर जितने अच्छे तरीके से आपको पढ़ा पाएगा। Are you getting the point? अब मैंने तीन डिफरेंट तरीके से पढ़ाया, तीनों तीन अलग-अलग तरीके से रिपीट किया, तो आपको समझ लग रहा है, आपको लगा कि हाँ यार सर ने एक ही चीज को तीन अलग-अलग तरीके से समझाया। तो अल्टीमेटली क्लास के जितने भी बच्चे हैं उनके दिमाग में तीनों में से कोई तरीका तो बैठेगा, यस और नो? उनके दिमाग के अंदर तीनों में से कोई तरीका तो बैठेगा ना कि हाँ सर तीनों में से ये वाला मेरे को समझ आया, मेरे को इंग्लिश वाला समझ नहीं आया जब आपने बोला टीचिंग लीड्स टू लर्निंग, लेकिन जो आपने सेकंड बोला मेरे को समझ आ गया, जो आपने थर्ड बोला वो मेरे को समझ आ गया।
Are you getting the point? So this is how आजकल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तीसरा, तीसरा टीचिंग के साथ हायर एजुकेशन को पूछा जा रहा है, लेकिन ये कॉन्सेप्चुअल नहीं पूछा जा रहा, मतलब ये बिल्कुल कॉमन सेंस पूछा जा रहा है। ये बिल्कुल कॉमन सेंस, जैसे यूनिवर्सिटी वगैरह का कुछ, जैसे यूनिवर्सिटी की एनहांसमेंट की क्लासरूम में कैसे आप पढ़ा रहे हो या वो चीजें। हायर एजुकेशन क्या पूछा जा रहा है? टीचिंग के साथ हायर एजुकेशन को भी रिलेट करके पूछ रहा है। वो पूछ रहा है कि अच्छा टीचिंग के साथ साथ हम हायर एजुकेशन को भी रिलेट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वैल्यू एजुकेशन के साथ रिलेटेड हो जाएगा या अलग अलग तरीके से। Are you getting the point कि हम उसमें वैल्यू एजुकेशन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे आजकल तो इन्वायरमेंटल एजुकेशन काफी ट्रेंड में चल रहा है ना, इन्वायरमेंटल एजुकेशन काफी सारे ट्रेंड में चल रहा है, तो उस चीज पे भी आपको क्या करना है, फोकस करना है। और भी अलग अलग तरीके हो सकता है, हो सकता है टीचिंग, आईसीटी और कम्युनिकेशन तीनों का कॉम्बिनेशन आ जाए। अगर उसे क्वेश्चन को बहुत ज्यादा डिफिकल्टी बनाना है तो वो क्या कर देगा, वो टीचिंग, आईसीटी और टीचिंग कम्युनिकेशन, टीचिंग, आईसीटी और कम्युनिकेशन, वो तीनों चीजों को क्या कर देगा, आपस में रिलेट कर देगा। वो तीनों को क्या कर देगा, आपस में रिलेट कर देगा, और उससे आपको लगेगा यार ये तो एकदम से दिमाग घुमा दिया, समझ रहे हो ना। तो अब आज के टाइम पे अगर आप इसको एग्जाम को क्रैक करना है तो आप पूरी की पूरी किसी यूनिट को छोड़ के भी नहीं जा सकते। मतलब आप ये समझ लीजिए कि अब जो बच्चा इस एग्जाम को क्लियर करना चाहता है उसे फुल डेडिकेटेड होकर इस एग्जाम की तैयारी करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि उसने चार और फॉर्म फॉर्म भी भरे हुए हैं, बैंक का भी पढ़ रहा है, सीजीएल का भी पढ़ रहा है, एसएससी का भी पढ़ रहा है, साथ में नेट की तैयारी कर रहा है, ऐसा नहीं होगा। आपको फोकस नेट पे करना पड़ेगा, जेआरएफ पे करना पड़ेगा अगर आप इसको क्रैक करना चाहते हो, क्योंकि लेवल है वो पहले जैसा नहीं रहा, चीजें थोड़ी सी बढ़ गई हैं, चीजों में क्या हो रखा है, थोड़ा सा चेंज है वो आ गया। अभी मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दिखाता हूं, ये है तो पिछली बार के, लेकिन इसमें जो कंसेप्ट आया वो मैं आपको बताता हूं कि इस बार कैसे पूछे गए, इस बार कैसे पूछे गए। जैसे ये देखो, मैंने आपको क्या बोला, ये, ये वाला क्वेश्चन पढ़ते ही आप लोगों के दिमाग में एक बात आई होगी कि सर ये क्वेश्चन आपने कहां पे पढ़ाया था, सर ये आप लोगों आपने बारह घंटे वाली मैराथन में पढ़ाया था, आपको याद है सर आपने ये क्वेश्चन बारह घंटे की मैराथन में पढ़ाया था, पढ़ाया था अगर आपने पढ़ा है तो चलो पहले आप इसका आंसर दो, पोल पे आंसर करना, पोल पे आंसर करो, देखते हैं कितने बच्चों का सही आंसर आता है। अभी भी अट्ठासी परसेंट है। मैंने जस्ट जबकि क्लास शुरू होने पे ही ये चीज आपको समझाई थी, जैसे ही क्लास की शुरुआत हुई थी तो मैंने सबसे पहले आप लोगों को ये चीज पढ़ाई थी।
देखो बाकी चीजें तो बेटा जब हम शीट्स हमारे हाथ में आएंगी हम तब सॉल्व कर पाएंगे। चलो अच्छा लीडर बोर्ड देख लेते हैं, कहाँ गया भाई? अच्छा आ गया, आ गया, ठीक है। सुनो अब मेरे को एक बात बताओ, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन क्या आता है, हिंदी वाले उधर से पढ़ लीजिए और इंग्लिश वाले यहाँ पे आप पढ़ लीजिए। मैं आपको बस इस क्वेश्चन को लेके आने का पर्पज है कि मैं बाकी स्टेटमेंट बताऊं कि अगर मैं इस क्वेश्चन को ही चार अलग अलग तरीके से पूछूं तो आपको कैसे पूछा जाएगा। जैसे बोला which of the following developmental areas of individual difference will be affected if a child opt for frequent outburst and throws tantrums। मतलब जब वो नखरे करना, बार बार फूटना, रोना, इन सारी चीजों को कर रहा है तो वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स में है, वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स में है, मतलब सडनली उसके इमोशंस बाहर आ जाते हैं, ठीक है। जैसे लड़कियों में ये ज्यादा होता है ना, जैसे मैं जब ऑफलाइन में पढ़ाता था ना कॉलेज में, तो एक बार ऐसा होता है किसी लड़की को लाउड आवाज में उसका नाम भी ले लिया ना, अलीशा, उसे कुछ काम भी करना, वो रोने लग गई। सोच रहा हूँ यार मैं मतलब अब ये टाइम आ गया कि मैं किसी लड़की को नाम लेके बुला भी नहीं सकता यार, मतलब वो मेरी क्लास में, तो फिर मेरे को लगा यार हो सकता है मैंने थोड़ा ज्यादा ही लाउड बोल दिया था, और ये नॉर्मल नेचुरल है, ठीक है। आपको पता है ईक्यू में जो लड़कियां होती हैं वो वीक होती हैं थोड़ी सी, उनका जो इमोशनल क्वोशंट होता है वो थोड़ा वीक होता है एज कंपेयर टू बॉयज। तो ये वही पॉइंट लिखा हुआ है कि आउटबर्स्ट हो गया। अब आप मेरे को एक बात बताओ, ध्यान से सुनो, अगर मैं सोशल की बात करूंगा तो आप सोशल की एक एग्जांपल बताओ, मैं आपको सोचना सिखाता हूं कि इस क्वेश्चन को कैसे डील करना। मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं इसमें कुछ ऐसी एग्जांपल चेंज कर दूं जिसमें सोशल आ जाए, क्या क्या ऐसी स्टेटमेंट होगी सोशल? सोशल सोशल में आ जाएगा दोस्तों के साथ मिलना, दोस्तों से बात करना, दोस्तों से सीखना, ग्रुप में रहना। अगर ऐसी कुछ बात लिखी हुई होती तो आप ये आइडेंटिफाई कर पाते कि सर ये तो सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका। कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स है सर? ये तो उसका सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स है। क्यों? क्योंकि सोसाइटी का मतलब क्या है? सोसाइटी का मतलब ही तो रिलेशन है, सोसाइटी का मतलब ही तो रिलेशन है, ये आप लोगों को मालूम है। तो अगर इसके अंदर कुछ भी ऐसा लिखो कि वो दोस्तों में रहना पसंद करता है या वो एक दूसरे की हेल्प करना पसंद करता है, उसे जैसे होता है ना सोशली आजकल के टाइम पे मतलब इतनी ज्यादा लोग स्क्रीन में घुसे हुए हैं या इतना ज्यादा कि सोशली आइसोलेटेड हो चुके हैं, है ना। अपने दोस्तों से मिलने के लिए जाते हैं इंस्टेड ऑफ घर पे बैठ के गेम खेलना ज्यादा पसंद करते हैं, फेसबुक को इंस्टाग्राम को स्क्रॉल करना ज्यादा पसंद करते हैं इंस्टेड ऑफ कि वो बाहर जाएं, अपने दोस्तों के साथ मिलें और देखें कि बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है।
समझ रहे हो ना? तो वो चीज यहाँ पे आ जाएगी। अब आता मेंटल, अब इसका कनेक्शन किसके साथ हो जाएगा सर? ये कॉग्निशन के साथ रिलेटेड है। मैंने आपको बोल दिया कि एक बच्चा है वो चीजों को बड़े आराम से रिकॉल कर पाता है। अगर इस क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट लिखी हुई होती, अगर इस क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट लिखी हुई होती कि एक बच्चा है उसको आप कुछ भी बोल दो वो उस चीज को बड़ी जल्दी रिकॉल कर पाता है, मतलब उसकी रिकॉलिंग पावर है वो बहुत ज्यादा तेज है, मतलब आपने एक घंटा पहले जो उसे पढ़ाया था ना वो एकदम से उस चीज को रिकॉल कर रहा है। That is related with the memory. अब इसके कीवर्ड क्या है सर? मेमोरी हो सकता है, रिकॉलिंग हो सकता है, कॉग्निशन हो सकता है, इंटेलेक्चुअल हो सकता है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग हो सकता है। हर वो चीज वो आपके मेंटल प्रोसेस में आ सकती है। वो किसमें आ जाती है? मेंटल प्रोसेस में आ जाती है। समझ रहे हो? एक ना मेंटल हॉस्पिटल में नया नया डॉक्टर आया, पहली बार आया, और उसे देख के पागल बड़े खुश। उसने सोचा यार पहले से ही ये इतने खुश रहते होंगे या फिर मुझे देख के ही खुश। जितना वो जैसे जैसे पागलों में जाया करे पागल उसे देख के एकदम से खुश हो जाया करे। उसने यार बड़े अच्छे पागल है। एक दिन उसने इस पागल से पूछ ही लिया, बोला जो पहले वाला डॉक्टर था उसके टाइम पे भी आप खुश रहते थे? बोला नहीं नहीं सर उसके टाइम पे तो नहीं खुश रहते थे, वो तो बहुत डरा के रखता था। बोला तो फिर मेरे आने पे आप इतना खुश क्यों हो? बोला सर हमें लगता ही नहीं डॉक्टर आया, हमें लगता है कि हमारा ही कोई साथी घूम रहा है, है ना। चलिए अब इसमें आ जाता है इमोशनल, ये तो निकल गई एग्जांपल। अब आता है फिजिकल। जैसे मैं बच्चों को बोलूं, बच्चे के स्टेमिना की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? बच्चे के स्टेमिना की बात होती है, बच्चे की डेक्सट्रिटी की बात हो रही है, बच्चे के स्किल्स की बात हो रही है। तो ये सारी चीजें किसका पार्ट बन जाएंगी? ये सारी चीजें किसका पार्ट बन जाएंगी? ये कहीं ना कहीं साइकोमोटर डोमेन का पार्ट बन जाएंगी। अब आप लोगों को एक चीज समझ आ रही होगी कि सर कहां का टॉपिक कहां पे जाके रिलेट हो जाए ये हमें नहीं पता। जब आप एक पूरी यूनिट को पढ़ लेते हो ना, तब आप लोगों को डॉट्स को कनेक्ट करने में हेल्प हो जाती है, आपको पता चल जाता है यार ये डॉट यहां पर कनेक्ट हो रहा है, अच्छा यार ये चीज जो यहां पर फिजिकल है वही कॉग्निशन, वही वही ब्लूम्स की टेक्सोनॉमी के अकॉर्डिंग क्या है, वही ब्लूम्स की टेक्सोनॉमी के अकॉर्डिंग साइकोमोटर है। अच्छा सर जो साइकोमोटर है वही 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 प्राग्मेटिज्म के अंदर लर्निंग बाय डूइंग है। आप चार चीजों को रिलेट करना सीख जाते हो। जब आप चार चीजों को रिलेट करना सीख जाते हो तो आपके लिए क्वेश्चन बनाने में कोई दिक्कत ही नहीं आती। You never find it difficult. क्यों? क्योंकि आपको कनेक्ट करना आ गया। मैंने आपको पहले बता दिया, अब आप लोगों का पेपर ऐसा नहीं है कि तुम पढ़ के गए और तुम पास हो गए, नहीं। उस तीन घंटे पे आपको बहुत बहुत स्मार्ट तरीके से पूरा एनालिटिकल सोच के एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं ना जिसको पढ़ने में एक एक मिनट निकल जाता है, और कई बार एक क्वेश्चन को बनाने के लिए हमें दो तीन चार बार पढ़ना पड़ता है। तो it is going to be challenge. ये चीज पहले दिमाग में बिठा लीजिए। जो बच्चे इस एग्जाम को दे के आए हैं उसको भी, और जो पहली बार देने वाले हैं वो भी इस चीज को लेकर पहले बहुत ज्यादा क्लियर होगी। इस क्वेश्चन को समझ आया बेटा? चलो ऐसा ही कुछ और क्वेश्चन देखते हैं जिससे आप चीजों को ज्यादा रिलेट कर पाओगे। अब ये देखो, अब factual learning, associational learning, conceptual learning और प्रोसीजरल लर्निंग। लर्निंग की टाइप्स भी पूछी जा रही हैं, लर्निंग की टाइप्स भी पूछी जा रही हैं, लर्निंग के लेवल्स भी पूछे जा रहे हैं, लर्निंग की थ्योरीज भी पूछी जा रही हैं, लर्निंग की अप्रोचेस पूछी जा रही हैं। मतलब एक ऐसा क्वेश्चन जो लर्निंग में इतना ज्यादा बड़ा हो गया है कि आप उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, यार ये कहां गया। ये मैंने आप लोगों को पेपर में बना के भी दिया था, लेकिन चलो आप इसको देखो, एक सेकेंड, ये क्या हुआ। अच्छा चलो पहले आप इसका आंसर दो। ये क्वालिटी सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन बनाने से ही बनेगी, ये क्वालिटी सिर्फ और सिर्फ जितने ज्यादा क्वेश्चन आप बनाओगे वही बनेगी। जबकि इसका आंसर दे गया था, फिर भी देखो, फिर भी बच्चों ने गलत आंसर दिया, जबकि इसका आंसर नजर भी आ गया था। यस, चलिए देखते हैं। अब ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आप लोगों को ये भी समझना पड़ेगा, लॉजिक भी लगाना पड़ेगा और आपको ये चीजों को अंडरस्टैंड भी करना पड़ेगा कि मेरे लिए कौन सी चीज है। जैसे देखो, एक है फैक्चुअल, मतलब इसमें आपको क्या नजर आ रहा है, आपको नजर आ रहा है फैक्ट्स, ठीक है। आंसर तो आप लोगों को पता है इसका एक ही होगा। और उसके बाद एसोसिएशन, एसोसिएशन का मतलब जब आप चीजों को रिलेट कर रहे हो, जैसे सोशली एसोसिएशन होता है, कनेक्ट करना। देन आ जाता है कंसेप्चुअल, जहां पर लॉजिक की बात, कंसेप्ट का मतलब क्या होता है, लॉजिक लगाना होता है। देन आता है प्रोसीजरल, प्रोसीजर का मतलब एक प्रोसेस, किसकी बात हो रही है, एक प्रोसेस की। जब भी आपको मैच का कॉलम क्वेश्चन आए, पहले बात इसको ध्यान रखिएगा, अब ये तरीका इस्तेमाल करना है जब भी आप लोगों के सामने क्वेश्चन आएगा, जब भी आप लोगों के मैच सामने मैच का क्वेश्चन आएगा तो आप लोग इस साइड को बाद में देखना, मतलब ये वाली साइड को बाद में देखना, पहले एक बार इसको पढ़ लेना, एक रफ सा आइडिया ले लेना कि ऑप्शन में क्या दिया हुआ। मैंने पढ़ लिया, अच्छा the learning is used to organise information is logical structure. अच्छा मेरे को यहां पर एक वर्ड नजर आया लॉजिकल स्ट्रक्चर, मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। Learning is used to develop personality and think coherently, मतलब precisely actually. Then the learning is used to organise sequence of activities, मेरे को थोड़ा हिंट मिला सीक्वेंस ऑफ एक्टिविटी का। The learning is used to connect with information more deeply and accurately, ज्यादा डीपली और एक्यूरेटली क्या की बात की जा रही है, कनेक्ट। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर कनेक्शन की बात होगी तो ऑब्वियसली बात है वो एसोसिएशन होगा, कनेक्शन की बात होगी तो वो एसोसिएशन होगा। फैक्चुअल का मतलब कोहेरेंटली, फैक्चुअल यहां से रिलेट हो जाएगा। कंसेप्चुअल का मतलब लॉजिकल, मैंने आपको अभी बताया लॉजिकल होगा। और प्रोसीजरल का मतलब सीक्वेंस। कितना आसान हो गया क्वेश्चन।
अब ये डिट्टो क्वेश्चन इस बार भी पूछा गया। हो सकता है एक की डेफिनेशन पूछ ले आप लोगों को, एक का प्रोसेस अलग तरीके से पूछ ले, दूसरे को अलग तरीके से पूछ ले, लेकिन क्वेश्चन वैसे ही पूछे जा रहे हैं। अब बहुत सारे बच्चे आके क्या बोलते हैं कि सर आज का पेपर तो ना बहुत अजीब था। देखो हर पेपर में आप लोगों को दो चार पांच क्वेश्चन बाहर से देखने को मिलते हैं और ये फैक्ट है, लेकिन कोई भी पेपर इतना डिफिकल्ट कभी नहीं होगा कि आप उसे पास ना कर पाओ, क्योंकि लॉजिकल समझने की कोशिश कीजिए, अगर एक पेपर के अंदर ज्यादा चीजें आउट ऑफ कंटेक्स्ट आई हैं तो वो सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं है, वो सबके लिए है, और उसका सीधा असर किस पे पड़ेगा, कट ऑफ पे पड़ेगा। तो तुम्हारा पेपर चाहे डिफिकल्ट आ रहा है चाहे इजी आ रहा है, तुम सबके बराबर ही खड़े हुए हो, क्योंकि एंड में वो चीज नॉर्मलाइज होके ही कट ऑफ निकलेगी। तो ये बात आप कभी भी दिमाग में मत लेके आइए कि सर हमारा पेपर डिफिकल्ट था। अरे भाई अब जो आ गया है उसको तो चेंज नहीं कर सकते ना, उसमें से भी तो चीजें आती होंगी ना, उन चीजों पे फोकस करो जो आती हैं। क्लियर है? चलो देखो एक और क्वेश्चन देखते हैं। This this is one of the most important question जो कि आजकल कम्युनिकेशन में भी पूछा जा रहा है, टीचिंग में भी पूछा जा रहा है और दोनों को रिलेट करके भी पूछा जा रहा है। पहले आप इस क्वेश्चन को पढ़िए, पहले आप इस क्वेश्चन को पढ़िए, फिर उसके बाद मैं इसका आंसर बताता हूं। देखो अगर क्लियरली नहीं दिख रहा तो प्लीज एक बार वो कर लो, क्या बोलते हैं उसको, क्वालिटी को बढ़ा लो। क्या कर लो, क्वालिटी को बढ़ा लो। अच्छा इसका आंसर पहले मुझे देख लेने दो, फिर बाद में तुम्हें बताऊंगा, नहीं तो तुम, तुम फिर मेरे को बोलोगे कि सर ये तो गलत है। यार पोल इधर से देना पड़ता है, बड़ी दिक्कत है थोड़ी सी ना, इधर से ही पोल आ जाना चाहिए। जो बच्चे यूट्यूब वाले पूछ रहे हैं पोल कहाँ पे आएगा, बेटा वो ये Unacademy पे आपको देखनी पड़ेगी, ये क्लास आपको Unacademy पे देखनी पड़ेगी, तब आप इसका पोल भी ले सकते हो और इसकी पीडीएफ भी ले सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब ध्यान से समझना, ये क्वेश्चन 2018 से रिपीट होता आ रहा है और आगे भी रिपीट होता जाएगा। जैसे कुछ होते हैं ना, मैं इस क्वेश्चन को क्या बोलता हूं, इन क्वेश्चन को जनरल क्वेश्चन बोलता हूं। जनरल क्वेश्चन का मतलब समझ रहे हो ना, जैसे आप किसी शादी में जाते हो तो वहां पर कुछ चीजें होती हैं ऐसी जो आपको हर शादी में मिलती हैं, है ना। कुछ चीजें ऐसी होती है जैसे पनीर के पकौड़े हुए, अब वो हर शादी में बनने जरूरी है। कोई छोटा सा प्रोग्राम हो चाहे बड़ा प्रोग्राम हो, पनीर के पकौड़े आपको नॉर्मली हर जगह पे देखने को मिल जाए, चाहे छोटा सा भी प्रोग्राम हो, दो तीन तरीके के पकौड़े हैं। अगर अगर मिठाई है तो वहां पर आप लोगों को पक्का गुलाब जामुन और एक बर्फी है वो पक्की नजर आ जाएगी। उसी तरीके से ये ऐसे क्वेश्चन है, ये वो पनीर के पकौड़े हैं या ये वो रसगुल्ले गुलाब जामुन हैं जो आप लोगों को हर पेपर में देखने को मिलेंगे। और इनको स्पेशली बनाया ही इस वजह से जाता है, इन क्वेश्चंस को बनाया ही इस वजह से जाता है कि ये बार बार रिपीट होते हैं और हर बार रिपीट होंगे। मतलब अगले सौ साल तक भी पेपर आता रहे ना, अगले सौ साल तक भी पेपर आता रहे ना, तो ये इस तरीके के जो जनरल क्वेश्चन है वो आएंगे ही आएंगे। सौ साल तक भी ये जनरल क्वेश्चन है वो आप लोगों को आते ही रहेंगे। हाँ, जैसे शादी में फूफा का नाराज होना जरूरी होता है ना, वैसे ही है ना। वैसे भी रिश्तेदार, मुझे पता आपको आ, आपके बारे में उतना आपके मम्मी पापा नहीं सोचते जितना रिश्तेदार सोचते हैं ना। वो अलग बात है कि मम्मी पापा अच्छा सोचते हैं और रिश्तेदार बुरा सोचते हैं, लेकिन सोचते बहुत है। चलो, अब इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोगों को मालूम है कि ए आया। <clears throat> क्यों? देखो ध्यान से सुनो, रियल टाइम इन्वायरमेंट। अब यहां पर ये जो वर्ड लिखा हुआ है ना रियल टाइम इन्वायरमेंट, अब आप इसको किस चीज के साथ रिलेट करोगे? रियल टाइम को किसके साथ रिलेट करोगे? सर मैं इसको रिलेट करूंगा सिंक्रोनस के साथ। सिंक करना, सिंक करने का मतलब क्या होता है? एक सिमेट्री में लेके लेके आना। मैं आपको इसकी सिंपल सी एग्जांपल देता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने अपने लैपटॉप में क्या किया हुआ है, अपनी गूगल आईडी से लॉगिन किया हुआ है और उससे आपको पता है आपकी ड्राइव है या फिर आपका ट्रांसलेटर है या गूगल, जितनी भी चीजें हैं वो सारी क्या होती है, लिंक होती है। उसके बाद फिर क्या किया जाता है, सपोज करो आप उस लैपटॉप को चेंज कर देते हो किसी दूसरे ब्राउजर में जाके या दूसरे लैपटॉप में, जब आपको आप उसी जीमेल आईडी से लॉगिन करते हो तो वहां पर आपको ना एक ऑप्शन दिखती है S Y N C, sync को ऑन करने की ऑप्शन आती है। देखा कभी? मुझे पता है पक्का आप लोगों ने ये देखा होगा। सिंक को ऑन करने की ऑप्शन आती है जब आप किसी नई डिवाइस में क्या करते हो, लॉगिन करते हो। अब जैसे ही सिंक को ऑन करते हो ना, तो वो पुराने ब्राउजर का सारा डेटा, आपके बुक मार्क्स, सारी चीजें, आपकी एक्सटेंशंस, जितना भी डेटा होता है वो ऑटोमेटिकली आपके लैपटॉप में क्या हो जाता है, आ जाता है।
आपको कुछ भी दोबारा लॉगिन करने की जरूरत नहीं है, आपको दोबारा याहू में लॉगिन कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आप चीजों को सिंक करोगे वो सारे का सारा डेटा क्या आ जाएगा आपके लैपटॉप में, आपके वो जो ब्राउजर है उसके अंदर अपने आप आ जाएगा। देखा होगा आप लोगों ने, उसको सिंक्रोनस बोलते हैं, मतलब सेम टाइम पे। अब मेरे को एक बात बताओ, जैसे वर्चुअल व्हाइट बोर्ड है, ये जो है एक, ये वर्चुअल व्हाइट बोर्ड है, यस सर, वर्चुअली आप इसको बोलते हैं। Slide showing yes, polling yes, quizzing yes. Avatars क्या होता है? अच्छा सर मूवी है, एवाटार्स की ऑप्शन तो आप लोगों ने आजकल व्हाट्सएप पे भी देखी होगी। आप अपने एवाटार्स को क्या कर सकते हो, बना सकते हो, है ना। अगर आपको प्रोफाइल पिक नहीं बनानी तो आजकल तो इंस्टा पे भी आप लोगों को आते हैं एवाटार्स बनाने आपके, है ना, और यूट्यूब पे भी आते हैं, मतलब अलग अलग जगह पे आपको ये देखनी। तो this is not something like related with the real time environment. Virtual ये ए बी सी डी तक तो आएगा लेकिन बाकी नहीं आएगा। ई तो किसी भी तरीके से नहीं आएगा, ई को हटाना था बस, आपका आंसर आ जाता। इज इट क्लियर? किसी को इस बात में कोई दिक्कत? Do you find it difficult और नॉट? नहीं। अब यहां पर अगर कंसेप्ट की बात की जाए तो कौन सा कंसेप्ट आ रहा है सर? यहां पर कंसेप्ट आ रहा है कम्युनिकेशन का। अगर आप लोगों को यह बात पता है कि सिंक्रोनस का मतलब क्या होता है, असिंक्रोनस का मतलब क्या होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बोलता हूं कि ये कोई बुक है, ठीक है जी, कि ये कोई बुक है। अब अगर ये बुक है तो ये बुक सिंक्रोनस है या असिंक्रोनस है, बताओ। बुक है या कोई आपका न्यूज़पेपर है या आपकी ईमेल है, कुछ भी समथिंग लाइक दैट, क्या है वो? असिंक्रोनस है। असिंक्रोनस का मतलब क्या हुआ बेटा कि उसका आपको एज सच सेम टाइम पे होना मौजूद जरूरी नहीं है, ठीक है। आप अभी पढ़ रहे हो, बाद में पढ़ लो, पेज मोड़ के रख दो, बाद में जब आपकी इच्छा होती है तब पढ़ लो, मतलब उसमें आपका और बुक का सेम टाइम पे मौजूद होना जरूरी नहीं, क्योंकि उसमें रियल टाइम की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं इस क्लास की बात कर रहा हूं जो इस टाइम पे चल रही है, ये रियल टाइम पे चल रही है, मतलब जहां पर जो सेंडर है, जो सेंडर है और रिसीवर है, वो सेम टाइम पे एक तरीके से मौजूद रहते हैं। सेम टाइम पे क्या रहते हैं, मौजूद रहते हैं, बात बताने वाला भी और बात सुनने वाला भी, बात बताने वाला भी और बात सुनने वाला भी। जब दोनों एक ही टाइम पे क्या रहते हैं बेटा, मौजूद रहते हैं, तो वहां पर आप उसको क्या बोल देते हो, सिंक्रोनस, मतलब सेम टाइम पे इमीडिएटली क्या हो रहा है, ट्रांजैक्शन हो रही है, इमीडिएटली क्या हो रही है, ट्रांजैक्शन हो रही है। समझ आया? बताओ, मजा आ रहा है पढ़ के? बताओ, अगर पढ़ के मजा आ रहा है तो एक बार पोल पे यस करके बताओ, ऐसे तो ना चलेगा। देखो हमने बहुत बहुत जोरों शोरों से ये क्लासेस शुरू की हैं। अब देखता हूं जो एक आध एक परसेंट वाला, अब तो शक्ल देखेगी उसकी, इधर ही दिखाऊंगा। ओ भाई साहब सौ परसेंट पोल आ गया, नहीं आया, नाइनटी नाइन। तुम तुम सौ रुक जाएगा क्या ये? मतलब आज तो मेरे को लगता है यहाँ पे बैठे बैठे ही मैंने, मतलब आज आज तो मैं टीचिंग छोड़ सकता हूं यार, आज मेरी क्लास में हंड्रेड परसेंट पोल आ गया। मतलब मेरे को लगता है कि मैंने तो मतलब अब जिंदगी टीचिंग की जी ली बस, अब मुझे संन्यास ले लेना चाहिए टीचिंग से। ओ भाई ये ये तो स्क्रीनशॉट लेने वाला, ये तो ना एकदम से ऐसे मैं सोच रहा हूँ कि इसकी फोटो लेके ना वो सामने जहां पर प्ले बटन लगा हुआ है या जहां पर 500 मिलियन वाली वो लगी हुई है वो उसके साथ चिपका दूं, क्योंकि ये चमत्कार है, ठीक है, ये चमत्कार हो रहा है, ठीक है, ये मोक्ष की प्राप्ति है। चलो कोई बात नहीं। अब ये क्वेश्चन इसी तरीके का कंसेप्चुअल है। मैं आपको ये क्वेश्चन क्यों लेके आया हूं, मैं आप लोगों को ये एग्जांपल देना चाहता हूं कि किस तरीके से कम्युनिकेशन, आईसीटी और टीचिंग, अगर आप इसको देखते हो तो ये तीन चीजें हैं वो बनेंगी। क्वेश्चन टीचिंग का भी है, क्वेश्चन आईसीटी का भी है, क्वेश्चन कम्युनिकेशन का भी है, तीनों का है। यस और नो? तो अब ये तीनों से मिला के बना हुआ क्वेश्चन है। तो अब आपको रिलेट कर पा रहे हो, मेरी बातों को समझ पा रहे हो जो मैं आप लोगों को समझा रहा हूं? अरे बोलो ना, शर्मा काहे को रहे हो, मम्मी के ससुराल में आए हो। <laughs> उधर ही है सर। सर मेरी शिफ्ट में सिंक्रोनस। देखो क्वेश्चन तो बहुत अलग अलग आएंगे, वो सारे भी डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं कुछ मिले जुले से क्वेश्चन लेके आ रहा हूं। देखो अब ये क्वेश्चन वो वाला है, मैंने आप लोगों को यूट्यूब पे सिप मॉडल भी पढ़ाया, मैंने टेलर मॉडल भी पढ़ाया, मैंने स्टेक मॉडल भी पढ़ाया, और इस बार स्टेक मॉडल का क्वेश्चन भी आया, सिप का क्वेश्चन भी आया, टेलर का भी आया, टैबा का भी आया। देखो मेरी प्रेडिक्शन कितनी सही हुई, मेरी प्रेडिक्शन मतलब एकदम से सटीक थी। मैं हंड्रेड परसेंट इस चीज को लेके श्योर था कि भाई अगर मैं ये चारों मॉडल्स आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, जो कि पिछली बार नहीं पूछे गए थे, पिछली बार सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को टेलर के मॉडल से क्वेश्चन था, लेकिन मैंने आपको बोला कि ये ऑप्शन में आया है तो अगली बार ये आंसर में आएगा, और ऐसा ही हुआ, ऐसा ही हुआ। आपसे सिप का मॉडल भी पूछा मैंने यूट्यूब पे आप लोगों को पढ़ाया, आपसे स्टेक का मॉडल भी पूछा, ये भी आपको यूट्यूब पे पढ़ाया, आपसे टेलर का मॉडल भी पूछा, टैबा का मॉडल भी पूछा, हर मॉडल को पूछा, और मैंने सारे के सारे आप लोगों को यूट्यूब पे वन डे वन कंसेप्ट में पढ़ा के भेजे।
अब समझ रहे हो, इस क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करने का मतलब अपनी प्रमोशन करना नहीं है, अपनी बल्ले बल्ले करना नहीं है कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वो आ रहा है। मैं यहाँ पर आपको ये बता रहा हूं क्यों टीचर का जो एक्सपीरियंस है वो आपके लिए मैटर करता है, क्यों टीचर आपसे ज्यादा दूर अंदेशी होता है, क्यों टीचर वो चीजों को सोच पाता है जिन चीजों को आप सोच नहीं पाते हो। क्यों? क्योंकि आपकी सोच का दायरा होता है वो सिर्फ आप तक सीमित होता है, लेकिन जो टीचर का सोच का दायरा होता है वो उसके हर स्टूडेंट के लिए होता है। अगर मेरे पास चार लाख लोग, पांच लाख पढ़ रहे हैं, तो मेरी जो विजन होगा, जो मेरा दिमाग काम करेगा, वो उन सब लोगों के लिए काम करेगा। मैं उसके हिसाब से आप लोगों को वो सारी चीजें बताता हूँ कि बेटा इस चीज को समझना है, इस चीज पे हमें काम करना है, इस पे हमें फोकस करना है। अब ये सारे कंसेप्ट, ये तीनों मॉडल आप लोग यूट्यूब पे जाके पढ़ सकते हो। हाँ, ये वाला मैंने नहीं पढ़ाया था और इसके बारे में मुझे किसी ने बताया भी नहीं है, लेकिन इसकी वीडियो कल या परसों आप लोगों को मिल भी जाएगी। इसकी वीडियो मैं आप लोगों को कल या परसों दे दूंगा, ताकि आगे के किसी भी तरीके का क्वेश्चन आए उसका आप आंसर बड़े आराम से दे पाओ। क्लियर आया? वन डे वन क्वेश्चन की सीरीज बनी हुई है, उसके अंदर आई थिंक मैंने बाईस तेईस क्वेश्चन पढ़ाए थे, तेईस क्वेश्चन पढ़ाए थे, और बाय लक या बाय चांस कुछ भी बोल सकते हो कि हर शिफ्ट में कुछ ना कुछ वहां से आया था, हर बार कुछ ना कुछ वहां से आया था। ये मैं आपको श्योरिटी के साथ बोलूंगा और उसका जब शीट्स आएंगी तब मैं उसको बताऊंगा। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, एक टैबा का मॉडल और एक टेलर का मॉडल, ठीक है। सिप का मॉडल मैंने आप लोगों को बताया था, अभी थोड़े दिन पहले पढ़ाया था। जो टेलर का मॉडल है ना, ये एक करिकुलम डेवलपमेंट का बहुत पुराना मॉडल है, ये पहला मॉडल है और ये एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच है। एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर पहले ऑब्जेक्टिव सेट किए जाते हैं, फिर एक्सपीरियंसेस आते हैं और उसके बाद मॉडल को फ्रेम किया जाता है। बनाया किसके द्वारा जाता है? एडमिनिस्ट्रेटर्स के द्वारा बनाया जाता है। इंप्लीमेंट किसके द्वारा किया जाता है? टीचर्स के द्वारा किया जाता है। दोबारा सुनो, जो टेलर का मॉडल है ये क्या कर रहा है? Student, society and subject matter. मतलब इसमें बोला जाता है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव है टॉप डाउन अप्रोच है, ऊपर से जो करिकुलम, ऊपर से जो मॉडल बन के आएगा, ठीक है, ऊपर से जो मॉडल बन के आएगा उस मॉडल को हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, उस मॉडल को हम अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं, उस मॉडल को हम अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं। उस मॉडल के बेसिस पे हम ये निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से स्टूडेंट को उसका फायदा होगा। लेकिन जो टैबा का मॉडल है, इसके ऑपोजिट हिल्डा टैबा का मॉडल है, ये श्रीमती थी, ये श्रीमान था। तो श्रीमान ने क्या बोला कि करिकुलम डेवलप होना चाहिए ऊपर से नीचे की तरफ पे, लेकिन श्रीमती आके उसके ऑपोजिट, ऑब्वियसली बात है श्रीमती है तो श्रीमान के तो ऑपोजिट बोलेगी। तो श्रीमान जी ने क्या बोला कि भाई मॉडल ऊपर से नीचे की तरफ होना चाहिए, श्रीमती जी बोली नहीं, मॉडल नीचे से ऊपर की तरफ होना चाहिए। क्या होना चाहिए? नीचे से ऊपर की तरफ होना चाहिए। कहने का मतलब अब यहां पर जो करिकुलम डेवलपमेंट का मॉडल है उसको बनाने वाले भी टीचर हैं, उसको इंप्लीमेंट करने वाले भी टीचर हैं।
उस मॉडल को बनाने का काम भी कौन करेगा? टीचर करेगा। और उसको इंप्लीमेंट करने का काम भी कौन करेगा? टीचर करेगा। अब इस क्वेश्चन को यहाँ पर लेने का मतलब पता क्या था? ये छोटा सा क्वेश्चन लेने का। अब इस क्वेश्चन को यहाँ पर लेने का मतलब ये था कि बेटा PYQ में सिर्फ आंसर नहीं, बाकी की ऑप्शंस भी मैटर करती हैं। समझ आया? ये क्लास ना आपको अभी रियलाइज ही नहीं होगा, ये रियलाइज ही नहीं होगा कि ये क्लास कितनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये चीज बस ये साबित करने के लिए पेपर के क्वेश्चन लेके आने का पर्पज ही ये था कि मैं आपको ये बता पाऊं कि बेटा जिस तरीके से मैं सोचता हूं आपको पढ़ाने के टाइम, आप लोगों को सारी चीजें क्लियर करने के टाइम, उसी तरीके से आप भी सोचने की कोशिश करो। आप भी ये सोचो कि अगर उसने इस बार ये चार ऑप्शंस को पूछा है एक स्टेटमेंट देके, तो हो सकता है इन चारों में से, देखो अब मेरे को एक बात बताओ, तुम्हारे पेपर में तुमने सपोज करो सिप का मॉडल नहीं पढ़ा, तुमने तुम्हारे सिलेबस में सिप का, वैसे तो हिल्डा टैबा को कुछ भी नहीं लिखा हुआ, सिप का मॉडल तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। सिप का मॉडल एक पेपर में ऑप्शन में आ गया, दूसरी बार उससे क्वेश्चन पूछा, अब तुम क्या एनटीए पे केस कर दोगे? ये बोल दोगे कि भैया सिलेबस में तो तुमने मेंशन नहीं किया, तुमने पूछ कैसे लिया? इस हिसाब से तो यूपीएससी में तो हर रोज लड़ाइयां होंगी, क्योंकि यूपीएससी का तो सिलेबस ही स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है, उसमें लिख दिया एंशिएंट एंशिएंट हिस्ट्री, पढ़ते रहो जितनी मर्जी पढ़ते रहो, एंशिएंट हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री, अरे मॉडर्न में तो सब कुछ आ रहा है। ये सिलेबस का जो एक गुब्बारा होता है ना, उस गुब्बारे के आसपास घूमोगे ना तो उतना ही मिलेगा जितना कट नेट ऑफ तक, नेट की कट ऑफ तक भी लेके नहीं जाएगा। लेकिन अगर उस सिलेबस के गुब्बारे से बाहर निकल के और भी चीजों पे फोकस करोगे, एनटीए को समझने की कोशिश करोगे, एनटीए के दिमाग को समझने की कोशिश करोगे, एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश करोगे, तब क्लियर होगा। बोलते रहे सर सिलेबस पढ़ लेंगे पास हो जाओगे, नहीं होगे, भूल जाओ। अब वो टाइम नहीं रहा कि सिर्फ जो सिलेबस में लिखा हुआ है सर ये चार टॉपिक, कम्युनिकेशन का सिलेबस, आईसीटी आईसीटी का सिलेबस पता है चार लाइन में दिया हुआ है, पता आपको? आईसीटी का सिलेबस सिर्फ चार लाइनों में लिखा हुआ है और मैं उसे पढ़ाने में सोलह घंटे लेता हूं। उस टॉपिक को पढ़ाने के लिए, चार लाइनों को पढ़ाने के लिए मेरे को आठ क्लासेस लेनी पड़ती हैं, दो दो घंटे की, सोलह घंटे पढ़ाना पड़ता है आईसीटी, और फिर भी कवर नहीं होता, फिर भी कवर नहीं होता, फिर भी हर बार चार पांच नई चीजें आ जाती हैं। कभी स्निफिंग आ जाता है, सूंघना आ जाता है, ये आ जाता है, वो आ जाता है, कभी नंबर सिस्टम आ जाता है, हम बाइनरी टू डेसिमल वाला पढ़ के जाते हैं, वो माइनस वाला पूछ लेते हैं, माइनस वाला पूछ के जाते हैं तो वो पॉइंट वाला पूछ लेते हैं, वो कुछ ना कुछ हमसे आगे ही रहते हैं। तो हमारी अप्रोच ये होनी चाहिए कि जितने हमारे पास PYQ हैं, जितने बार हम, जितने हमारे पास क्वेश्चन है, उसके बेसिस पे एटलीस्ट हम एनटीए से आगे नहीं जा सकते तो उनके बराबर तो पहुंच ही सकते हैं ना। समझ आया? इस वजह से आप लोगों को इस चीज पे भी क्या करना पड़ेगा, फोकस करना पड़ेगा। अब ये क्वेश्चंस यहां पर डिस्कस करने का रीजन यही था कि मैं आप लोगों को यह बता पाऊं बेटा कि अभी जो शीट्स आएंगी उसके अंदर भी जितने भी नई टर्म्स आएंगी उसको धीरे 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 देखो। मैं आप लोगों को एक बात बताता हूं, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो ये बताता है कि हर बार जितना भी शिफ्ट है, अगर 30-31 शिफ्ट में पेपर हुआ है ना, तो 30 से लेके 35 के बीच में नई चीजें आएंगी। आप दो दिन के अंदर भी एक टॉपिक को पढ़ोगे ना, मतलब जितना भी नया कंटेंट आ रहा है ये सारा कंटेंट पढ़ने में मैक्सिमम आपको तीन घंटे का टाइम लगेगा। और यार मैं तो आपको ये बोल रहा हूं कि आप इसकी इसकी जिम्मेवारी भी मुझे दे दो यार। मैं तो आपको हमेशा बोलता हूं कि जो नई चीजें आ रही हैं उसको आप मत पढ़ो, उसकी जिम्मेवारी मेरे को दे दो, मैं पढ़ाऊंगा, जैसे मर्जी पढ़ाऊं, प्लस में पढ़ाऊं, फ्री में पढ़ाऊं, यूट्यूब पे पढ़ाऊं, जैसे मर्जी पढ़ाऊं। आप लोग उस चीज पे, उस कंटेंट पे टाइम वेस्ट क्यों करो? कंटेंट की जिम्मेवारी मेरी है। लेकिन अगर उसको पढ़ाने के बाद अभी जो जैसे बच्चे बोले सर सिप का मॉडल कहां पे पढ़ाया था, फिर भाई तुम फेल ही होना चाहते हो। अगर ये सारी चीजें पढ़ाने के बाद आप पढ़ नहीं रहे हो तो फिर बेटा तुम फेल ही होना चाहते हो, फिर तुम फेल ही होना चाहते हो। अगर तुम पांच मिनट की एक वीडियो देख के नोट्स नहीं बना सकते, दो दिन के अंदर एक वीडियो दूंगा, नब्बे दिन है तो पैंतालीस अगर टॉपिक भी आए हुए ना तो भी सारा सिलेबस वहां से जो जितने नए कंसेप्ट है वो कवर हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए आप लोगों को और मेरे को मेहनत करनी ही पड़ेगी। उसके लिए आप लोगों को और मुझे दोनों को मिलकर मेहनत करनी पड़ेगी। ना तो आपकी मेहनत से और ना ही मेरी मेहनत से कुछ एग्जाम क्रैक होने वाला है। जितनी मेहनत मैं कर रहा हूं, जितनी मेहनत हमारे एंड से हो रही है, उतनी ही आपको भी करनी पड़ेगी। देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक और चीज समझने की कोशिश करते हैं। ये आपका सारे का सारा मॉडल था। अब ये देखो, अब ये, अब मैं इस क्वेश्चन को क्यों लेके आया हूं सर? ये होता है कॉमन सेंस क्वेश्चन। अब बोलते सर ये तो सिलेबस में भी नहीं है। नहीं है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन पूरी टीचिंग यूनिट पढ़ने के बाद आप इस क्वेश्चन को बना पाओगे। पूरी टीचिंग यूनिट को पढ़ने के बाद आप इस क्वेश्चन को बना पाओगे। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि आपको पता है रिकॉलिंग क्या होता है, रिमेम्बरिंग क्या होता है, रिकॉग्निशन क्या होता है, रिटेंशन क्या होता है। लेकिन उसके लिए आपको पूरी यूनिट को पहले पढ़ना पड़ेगा। चलो इसका आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ बेटा क्या होगा।
इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। पोल, रुक जाओ, पहले मेरे को एक बार आंसर देख लेने दो, फिर ही मैं इसका आंसर बताता हूँ। रुक जाओ, रुको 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 रुको, हाँ चलो इसका आंसर बताओ बेटा फटाफट से। चलो देखते हैं कितने बच्चे इसका सही उत्तर देते हैं। ये आर वाली सारी टर्म्स हैं, these are the factors of memory, ये मेमोरी के फैक्टर्स हैं। देखो पहले आप रिमेंबर करोगे, फिर रिकॉल करोगे, फिर उसको रिटेन करोगे और उसको रिकॉग्नाइज करोगे, ठीक है। या सीक्वेंस भी लिख लेना अपनी कॉपी पे। जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं वो Unacademy पे आके इस क्लास को देख सकते हैं। आप लोगों को पोल पे भी मौका मिलेगा, लीडर बोर्ड पे आने का मौका भी मिलेगा और साथ ही साथ आप लोगों को पीडीएफ डाउनलोड करने का मौका भी मिलेगा। लीडर बोर्ड कहाँ गया, पता नहीं कहाँ गया, चलो कोई बात नहीं, हम समझने की कोशिश करते हैं। <clears throat> देखो मैंने आपको क्या बोला, जब इस तरीके का क्वेश्चन आए पहले इधर मत देखो, ठीक है, इधर मत देखो, ये वाली साइड को भूल जाओ, ये जा चुका है, पहले इस पे फोकस करते हैं। The mental revival of experience, है ना, रिवाइव, रिवाइव करना है ना, मरे हुए में जान डालना है ना। आजकल आप लोगों ने देखा होगा वो आपके वो छोटा सा एक कार्ड फेंक जाते हैं ना, महान तांत्रिक, मरे हुए में जान डालने वाले, मुर्दा को जिंदा करने वाले। अगर आप सौंकन से परेशान हो, घर में कोई भी प्रॉब्लम हो, दुश्मन को मारना हो, तो इस नंबर पे संपर्क करें। अरे भाई जब तू इतना कुछ कर रहा है तो इतनी एडवर्टाइजिंग क्यों कर रहा है बता? ये डेढ़ डेढ़ रुपए वाले कार्ड छाप के लोगों के घर में जाके मिन्नतें क्यों कर रहा है अगर तेरे को इतना ही पता है? देखा होगा आपने, वशीकरण से छुटकारा, मन चाहा प्रेमी पाइए, मन चाही प्रेमिका, है ना, वो चीजें। हाँ तो वो <clears throat> तो यहाँ पर आपको रिवाइवल एक वर्ड मिल गया, आपको पता है यार रिवाइव करना मतलब कुछ चीज पहले है उसको रिवाइव करने की कोशिश की जाए। मैनिफेस्टेशन ऑफ अवर मतलब मैंने किसी चीज को रिटेन किया उसको मैनिफेस्ट मैं कैसे करूंगा। The factor responsible for preserving material, the factor modification of behaviour through training and learning. अब आप लोगों को पता है कि इसके अंदर जो ए है रिमेम्बरिंग, रिमेम्बर का मतलब क्या हुआ, मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। अगर आप किसी चीज को याद रखोगे, ठीक है, तो ए को फोर से मैच कर दिया, बी को थ्री से रिटेन करके रखा, प्रिजर्व करना, प्रिजर्व करने का मतलब रिटेन करके रखना, सी को वन से रिकॉल करना मतलब रिवाइव करना, और मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या है, रिकॉग्नाइज करना। आप उस चीज को रिकॉग्नाइज कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, है ना। बोलते हैं सात दिन में बर्दाश्त बद, है ना, सात दिन के अंदर क्या बोलते हैं, आ, बर्बाद करे अपने दुश्मन को, है ना। अगर मेरे को ऐसे बाबा के पास जाने का मौका मिले और मुझे वो बोले कि क्या करना है, मैं बोलूँगा कि सात दिन के अंदर मेरे को अपने दुश्मन को बर्बाद करना है, तो वो बोलेगा अच्छा वो दुश्मन कौन है, मैं बोलूँगा तू चल अपने आप को बर्बाद कर सात दिन में, है ना। बाबा जी तो भाग जाएँगे अपनी कुटिया छोड़ के। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अब ये वाला एक ऐसी जनरल सी स्टेटमेंट मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जो इतनी कॉमन है, इतनी बेसिक है कि बच्चे इसको भी गलत कर देते हैं। This is one of the basic question, लेकिन बच्चे इसको भी गलत करते हैं। लेकिन आज मैं आपको इसका तरीका बता के जाऊँगा तो ये वाला क्वेश्चन तो आपका कभी गलत नहीं होगा। आपका ये वाला क्वेश्चन तो कभी गलत नहीं होगा अगर आपने इस चीज को समझ लिया। क्वेश्चन क्या है? Outside the purview of characteristics of learning. अब लर्निंग से तो ऑलरेडी आपको हजारों क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इधर से। अच्छा, अरे पोल के टाइम पे ना थोड़ा सा घबरा जाता हूँ मैं कि पोल पूछ लिया कहाँ पे आंसर दिया जाए। मजा आ रहा है बताओ, जितना एक्सपेक्ट करके आए थे उससे ज्यादा ही दूँगा। ये आठ क्लासेस के अंदर आपका पेपर वन का पूरा सिलेबस डिकोड कर दूँगा। ये अपने आप में एक यूनिक तरीके की क्लासेस है बेटा, जो आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। लीडर बोर्ड क्यों नहीं दिखाता? अच्छा दिखा रहा, दिखा रहा, दिखा रहा। अब सुनो, अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते हो तो उसने बोला कैरेक्टरिस्टिक्स आउटसाइड द प्रीव्यू। देख रहे हो क्वेश्चन पूछने का तरीका पूछ रहा, मतलब आउटसाइड द परव्यू का मतलब क्या हुआ कि जो चीज ये नहीं है, आउटसाइड द प्रीव्यू ये नहीं है, जो चीज ये नहीं है, मतलब आपसे क्या पूछा जा रहा है, या तो आप इसको नो के हिसाब से पूछ लो कि इसका कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, या इनकरेक्ट। देखो कितना एनटीए कितना वेरी चालाक bro, you are getting very very चालाक। पहले तो तुम नो लिखते थे, डज नॉट लिखते थे, नन लिखते थे, लेकिन अब तुमने नई टर्म निकाल दी क्या? Outside the purview. Outside the purview का मतलब यही है कि जो इसका पार्ट नहीं है, जो इसका हिस्सा नहीं है। अब इस क्वेश्चन को डिस्कस करने का भी अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यही था कि आपको यह भी समझ आ जाए कि भाई अब क्वेश्चन पूछने का तरीका भी चेंज हो रहा है। क्या हो रहा है? क्वेश्चन पूछे जाने का तरीका भी चेंज हो रहा है, उसके दिमाग के अंदर क्या चल रहा है ये भी आप लोगों को समझना पड़ेगा कि अच्छा यार वो क्या समझ रहा है, किस तरीके से धीरे धीरे लेवल्स को इंक्रीज किया जा रहा है, किस तरीके से धीरे धीरे लेवल को बढ़ाया जा रहा है। Learning is a life long process. Learning बोलते सीखना बंद तो जीना बंद है ना, सीखोगे नहीं तो जियोगे कैसे। लर्निंग इज टेम्परेरी चेंज या learning is prompted by individual needs and learning is transferable. Learning is temporary change. अब आप इसको ध्यान से देखते हो ना तो आपको एक बात समझ आएगी कि लर्निंग की डेफिनेशन क्या है।
लर्निंग की डेफिनेशन क्या है? Learning is modification of a behaviour. Simple, या मतलब learning is all about the permanent change in the behaviour of a learner. एक लर्नर की लाइफ में जो परमानेंट चेंज हो रहा है, एक, एक लर्नर की लाइफ में जो परमानेंट चेंज हो रहा है उसको क्या बोल दिया जाता है? That is basically known as learning. लेकिन यहाँ पर ये ऑपोजिट पूछ रहा है, ये बोल रहा है टेम्परेरी चेंज होगा। टेम्परेरी चेंज नहीं होता भैया, लर्निंग में चीजें टेम्परेरी चेंज नहीं होती हैं, लर्निंग में तो पूरे का पूरा चेंज हो जाता है और बच्चा परमानेंट लेवल पे क्या हो जाता है, उसके अंदर चेंजेस है वो देखने को मिलती है। बताया ना लर्निंग का मतलब। देखो आप कोई चीज सीख गए है ना, आप लोग चीज सीख गए, जैसे ऐसा है कि सपोज करो जब आप छोटे थे तो आपके मम्मी पापा ने आपको ब्रश करना सिखाया होगा, है ना, ऑब्वियसली बात है, दांत दिए हैं भगवान ने तो ब्रश तो करते ही होंगे। तो ऐसा तो नहीं है कि आप चार दिन तक ब्रश किए और उसके बाद भूल गए, माथे पे ऐसे ब्रश कर रहे हो सुबह उठ के, याद ही नहीं रहा कि ये दांतों पे मारना था, तो टेम्परेरी तो वो हो गई ना, भूल गए, भूल गए कि यार मुँह पे लगाना था, यहाँ पे यहाँ पे लगा रहे हो, है ना। आपकी मम्मी ने आपको लिपस्टिक लगाना सिखा दिया, दो दिन तक लिपस्टिक लगा रहे हो, उसके बाद यहाँ पे लगा रहे हो, आईब्रो पे लगा रहे हो, मम्मी मैं तो भूल ही गई कहाँ पे लगानी थी, यहाँ पे लगानी थी, यहाँ पे लगानी थी। तो ये लर्निंग थोड़ी ना हुई। लर्निंग का मतलब तो यही हुआ ना कि पूरे का पूरा परमानेंट चेंज हो गया, आपके बिहेवियर की मॉडिफिकेशन होगी, आपके बिहेवियर की मॉडिफिकेशन होगी। और अगर बाई चांस कहीं ऐसा हो जाए तो ब्याह शादियों में जाके ना छोरे छोरियों के मुँह देखने लायक होंगे, जिनको ये याद नहीं रहेगा यहाँ पे कोई लिपस्टिक लगा रखा है ना, यहाँ पे कुछ लगा रखा है, मुँह पे कुछ और लगा रखा है, क्योंकि सारी चीजें तो ऊपर नीचे हो जाएँगी ना, अनबैलेंस सा हो जाएगा, और फिर उसमें चलते फिरते भूत, चलती फिरती भूतनियाँ नजर आएँगी, है ना। अच्छा है लर्निंग परमानेंट है, अगर टेम्परेरी होती बेटा बहुत मुश्किल हो जाता। सोच रहे हो शादी में जाते ऐसा लगता है कि किसी भूतिया घर में आ गया हूँ मैं। तो लर्निंग है वो टेम्परेरी चेंज तो बिल्कुल नहीं है। अब अगर इसके बाद भी तुम भूल गए ना तो फिर मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। मतलब इससे अच्छी एग्जांपल देके मैं आपको समझा रहा हूँ, इसके बाद भी अगर आपको ये चीज समझ नहीं आ रही है तो बेटा I can't help you any more, फिर इससे ज्यादा मैं आपकी कोई भी मदद नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन है जिसके अंदर आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ कॉमन, देखो इसके अंदर कोई लॉजिक नहीं है, कुछ नहीं है, कॉमन सेंस है, बस आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो और फिर मुझे उसका आंसर दो। इस क्वेश्चन को आराम से ध्यान से पढ़ो और फिर मुझे इसका आंसर देने की कोशिश करो।
अब इस क्वेश्चन को पढ़ो आराम से, जल्दबाजी नहीं करनी। इसके अंदर एक वर्ड लिखा हुआ है बेटा एलएमएस, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, और इस पे भी मैंने आपको वन डे वन कंसेप्ट में पढ़ा रखा है, ठीक है। ये वाला टॉपिक भी मैंने आप लोगों को वन डे वन कंसेप्ट में पढ़ा रखा है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। कौन सा? लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। उसमें क्या होता है कि आज के टाइम पे जो ऑनलाइन है, जो ना वर्चुअल लर्निंग होती है, उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलो इसका आंसर दो, पोल पे आंसर दो, देखता हूं कितने बच्चों को इसका आंसर आता है। मेरे को पहले इसका उत्तर देख लेने दो। चलो लीजिए, आपके सामने पोल प्रस्तुत है, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही उत्तर दे पाते हैं। अच्छा, इधर से चैट भी देख पाते हैं क्या? अच्छा अच्छा, वाह। सुमन, आकांक्षा, अप्रैल, निकिता, रुचि, सेजल, पल्लीवाल, पूजा, अंकिता, रश्मिता, नेहा, रानू, वैशाली, अमृता, घोष, प्रियंका, नैना, निकत, रश्मि, ममता, अपने नाम देख देख के पढ़ रहे हो यार, कितना मजा आ रहा है ना। इधर देखो, ये तुम ही हो, ये सब तुम ही हो। सैयद, पौलमी, कृष्णा, सुमन, श्रद्धा, ये सारे एस नाम वाले एक साथ इकट्ठे हो गए क्या? ये सारे एक साथ एस नाम वाले इकट्ठे हो गए क्या? चलो पोल पे आते हैं और लीडर बोर्ड पे देखते हैं। पिचानवे प्रतिशत लोगों ने इसका सही उत्तर दिया। अब ये, ये जो पांच परसेंट वाले हैं, मैं इन्हीं को ये चीज समझाना चाहता हूं। यही क्वेश्चन मैं इस वजह से लेके आया हूं, ये बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन है, this is the easiest question, क्योंकि इसमें आप लोगों को इस चीज पे अंडरस्टैंड करना है कि यार क्वेश्चन में पूछा गया, उसने पूछा कि एक टीचर है, दो टीचर है, एक टीचर ए है और एक टीचर बी है। Teacher A use chalk and board and dictate notes to student in classroom. कि एक टीचर है, वो क्लास में आता है, वो व्हाइट बोर्ड पे लिखता है, उसके द्वारा क्या करता है, बच्चों को पढ़ाता है। Teacher B use video conferencing tool and LMS for providing digital resources. अब मेरे को एक बात बताओ, सीधा सीधा नजर आ रहा है कि टीचर ए ऑफलाइन पढ़ा रहा है और टीचर बी ऑनलाइन पढ़ा रहा है। अब मुझे एक बात बता दो, इसके अंदर मेरा कुछ बताने की भी जरूरत नहीं थी, किसी नोट्स को पढ़ने की भी जरूरत नहीं थी, क्योंकि इतना कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन भी पांच परसेंट बच्चे गलत कर रहे हैं। मतलब इतना कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन भी बच्चे गलत कर रहे हैं, तो आप सोचिए बेटा, आप लोगों के, आप लोगों की प्रिपरेशन का लेवल क्या है। आप इस चीज को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हो कि ऑफलाइन टीचिंग क्या होती है और ऑनलाइन टीचिंग क्या होती है। अच्छा चलो ये बता दो, मैं तुम्हें ऑफलाइन पढ़ा रहा हूं या ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं, बताओ। मैं, मैं, मैं अब आ-, आधे से ज्यादा ये बोल रहे सर आप ऑफलाइन ही पढ़ा रहे हो, सर आप ऑफलाइन ही पढ़ा रहे हो, सर हम मानेंगे ही नहीं, आप तो हमारी आंखों के सामने हो, सर हमें तो ऑफलाइन, अरे फील चाहे ऑफलाइन वाली आए कोई दिक्कत नहीं है। देखो फील है वो तो कभी भी किसी को कहीं पे भी आ सकती थी, तो फीलिंग पे इतना ध्यान मत दो। एक्चुअल में बताओ कि मैं ऑनलाइन ही पढ़ा रहा हूं ना, मैं अपने घर के कंफर्ट से पढ़ा रहा हूँ, जहां पे अगर 1700 बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं और 300 बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, 2000 बच्चे इस टाइम पे मेरी क्लास को देख रहे हैं, तो इसका सीधा मतलब यही है ऑफलाइन में मैं 2000 बच्चों को लाइव थोड़ी पढ़ा सकता हूँ। तो दैट इज बेसिक क्वेश्चन। अब इस तरीके के क्वेश्चन को गलत, अब देखो हर पेपर में 5 से 7 ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बहुत ज्यादा इजी होते हैं। हर शिफ्ट में, हर पेपर में आपको 5 से 7 क्वेश्चन, मतलब 14 से लेके 18 नंबर ऐसे होते हैं जिसमें आपको इतनी सी मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, इतनी सी मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, आपको कुछ नहीं करना पड़ता, ये फ्री के नंबर होते हैं। ये क्वेश्चन इस तरीके से दिए जाते हैं ताकि किसी बच्चे के जीरो ना आए, ठीक है। आपका, आपका खाता खोलने के लिए इस तरीके के क्वेश्चन दिए जाते हैं कि कोई बच्चा अगर बिना पढ़े भी पेपर में गया है ना, कम से कम इतना डिमोटिवेट होके ना आए कि यार एनटीए ने जीरो नंबर दे दिया। तो ऐसे 5-7 क्वेश्चन एनटीए हमेशा देता है ये बोलने के लिए कि बेटा कम से कम 5 से 7 क्वेश्चन तो सही कर लेना, इज्जत तो रख लेना। हाँ? वो कल देख रहा था, अजीत अगरकर को जानते होगे आप, अजीत अगरकर ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे गया, 5 टेस्ट की सीरीज थी, 5 की थी शायद, 7 की, हाँ 5 की थी या 3 की, पता नहीं कितने की थी। तो 6 टेस्ट में लगातार वो डक पे आउट हो गया, 0 पे आउट हो गया। सातवें मैच में भाई ने एक रन ले लिया और एक रन पे ही ऐसे बल्ला लहरा रहा जैसे सेंचुरी मार दी। मैंने कहा ये 0 से बच गया, इसके लिए यही बहुत बड़ी अचीवमेंट है। सातवीं डक होने से पहले, मतलब 6 बार 0 से गोल्डन डक पे आउट हो रहा है, पहली बार पे आउट हो रहा है, और एक रन लिया जाके सातवें मैच में और उस पर ही बल्ला लहरा रहा जैसे पता नहीं 200 से मार दिया। तो तुम्हें उन सारी सिचुएशन से बचाने के लिए एनटीए ये तरीके के क्वेश्चन देता है कि एटलीस्ट अगर आप इस तरीके के क्वेश्चन को भी ट्रीट नहीं करोगे, इस तरीके के क्वेश्चन को भी ट्रीट नहीं करोगे तो भी। अरे इंडिया वाले करते ही हैं। और राहुल द्रविड़ था, 40 बॉल में 0 रहा उसका, 40 बॉल पे टक टक, 41वीं बॉल पे जाके रन लिया और उस पे बल्ला लहरा रहा। इंडिया वाले यही कुछ करते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट में तो इंडिया की क्रिकेट के बहुत बड़े बड़े किस्से हैं, अगर आपको कभी सुनाने बैठूं तो। अब ये देखो, ये क्वेश्चन मैं क्यों लेके आया हूं, दिस इज, दिस इज समथिंग जो एक बहुत ही जनरल स्टेटमेंट है। मतलब ये अगर आपको ये भी नहीं आता ना तो बेटा ये एग्जाम तुम्हारे लिए है ही नहीं, टीचिंग तुम्हारे लिए है ही नहीं अगर तुम्हें ये क्वेश्चन भी नहीं आता। ये क्वेश्चन मैं जानबूझ के लेके आया हूं, आज की क्लास का सबसे आसान सबसे इजी क्वेश्चन है ये। और ये क्वेश्चन इतने सारे, मतलब मैं आपको बोलूं कम से कम 50, मतलब 2012 से लेके 2022 तक कम से कम 50 क्वेश्चन में इसकी एप्लीकेशन थी। अब ये देखने में आप बोलोगे सर कितनी बड़ी जोड़ रहे हो, छोड़ नहीं रहा हूं, भरोसा नहीं है तो आपको यह सब साबित कर दूंगा। ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया होगा, लेकिन इस क्वेश्चन की एप्लीकेशन आज तक के पूछे गए 50 से ज्यादा क्वेश्चन में थी, और इस बार भी थी, इस बार भी होगी, आगे भी होगी, ये बात समझ लीजिए।
अरे पोल पे आंसर देना यार, क्यों कमेंट में आंसर कर रहे हो? जब पोल आ रहा है तो पोल पे आंसर करो ना। चलो, ज्यादातर बच्चों का सही आंसर आया है बानवे परसेंट, लेकिन फिर भी अभी देखो कितने सारे बच्चे इसका गलत आंसर दिए हैं। अब ये, अब इसका मैं क्या करूं? देखो अगर आप इस क्वेश्चन को भी गलत कर रहे हो, आप टीचर बनने वाले हो, टीचर लर्निंग असेसमेंट का इस्तेमाल करेगा किसके लिए? लर्निंग आउटकम के लिए। देखिए ये वर्ड है ना, इसको याद रखो, इसको लर्निंग आउटकम भी लिखा हुआ आता है, इसको रियलाइजेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स भी लिखा आता है, इसको मतलब अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। यस और नो? इसको अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। अब इसको समझने की कोशिश करो। मैं आप लोगों को ये क्लास ले रहा हूं, ठीक है, ये मैं आप लोगों को एक क्लास कंडक्ट करवा रहा हूं, ठीक है, ये आप लोगों के लिए एक क्लास है, वो मैं कंडक्ट करवा रहा हूं। यस और नो? क्लास कंडक्ट करने का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव मेरा क्या है कि मेरे कुछ ऑब्जेक्टिव्स होंगे, उनकी रियलाइजेशन ही मेरा ऑब्जेक्टिव है। क्यों? देखो ना तो भाई मैं इतना बेला हूं कि आपको सवा घंटे यहां पर टाइम पास के लिए बुलाऊं, और ना ही आपके पास इतना टाइम है कि आप सवा घंटे की क्लास को देखो और उससे कुछ सीख के ना जाओ। यस और no? Are you getting the point? ना तो मैं इतना बेला हूं कि शाम को आके सवा घंटे आप लोगों को आलतू फालतू की बातें बताऊं, टाइम पास करने के लिए कुछ भी बोलूं, और ना ही आप लोगों के पास इतना टाइम है कि आप अपने जिंदगी का बहुत अहम एक सवा घंटा उन बातों पे वेस्ट कर दो जिसका कोई मतलब नहीं है। तो अल्टीमेटली मेरा एक ऑब्जेक्टिव है आप लोगों को कुछ सुनाना, आप लोगों को कुछ बताना, और आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, एक सेकंड, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है? आपका ऑब्जेक्टिव है उसको सीखना। अगर मैं वो चीज आपको सिखा पाया और आप उस चीज को सीख पाए तो इसका मतलब मेरे और आपके दोनों के ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो गए। यस और no? Are you getting the point? मेरा पर्पस है कि मैं आप लोगों के सामने पूरी टीचिंग एप्टीट्यूड को डिकोड कर दूं और आपको वो सारी चीजें क्लियर हो जाएं और आप आगे टीचिंग एप्टीट्यूड को इस अप्रोच के तहत पढ़ो।
तो इसका मतलब मेरे जो अपने ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी अचीव हो गए, आपके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी अचीव हो गए। मेरे जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो भी अचीव हो गए और आपके ऑब्जेक्टिव्स है वो भी अचीव हो गए। अदरवाइज क्या मेरा यहाँ पर काम कोई एक्टिविटी परफॉर्म करवाना है? मेरा काम आपको यहाँ पर नचाना है या खुद आके नाचना है, या आप रो रो के अपनी कहानियां सुनानी है, या अपनी बढ़ाई करनी है, या पैंतालीस सवा घंटे की क्लास में आधा घंटा अपने बारे में बताना, मैंने ये किया है, मैंने वो कर रखा है, मैंने इतना पढ़ा हुआ है, मैंने इतनी बार जेआरएफ किया है, मैंने इतनी बार नेट किया है, मैं तो बहुत पढ़ता हूं, मैं इस यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूं, मैं इस कॉलेज में पढ़ा हूं। क्या, क्या मतलब है इन सारी चीजों का? यस और no? This is not related with the study. Study से रिलेटेड क्या है? मेरा काम है टीचिंग एप्टीट्यूड को आपके सामने डीकोड करना, मैं उसको डीकोड करूंगा आपके सामने। हर चीज जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है वो मैं आप लोगों को समझाऊंगा और उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव आप लोगों को मिलेगा। अरे वो तो मदारी करते हैं ना। मेरे को एक बात बताओ, हमारी एक क्लास है, मैं अपने बात करता हूं, मैं इस चीज को बहुत प्राउडली बोलता हूं कि मेरी टीचिंग की एक क्लास है, मेरी क्लास है, मुझे पता है कि मेरा एक दायरा है कि मुझे यहां पर रहते हुए ये पढ़ाना है। अब मदारी नहीं हूं कि मुझे आपको आकर्षित करना है, है ना। अगर आपको मेरी टीचिंग पसंद है तो आप मेरे पास आओ, अगर नहीं पसंद है तो मत आओ। ये नहीं है कि मैं रो धो के आपको बुलाऊं, यार मैं बहुत गरीब फैमिली से आता हूं, मैं तो ये होता, प्लीज मेरा कोर्स खरीद लो, ये सब नहीं होगा। ये टीचर का काम नहीं है। टीचर का काम क्या है? टीचर का काम है अपने स्किल्स पे काम करना, बच्चों को अच्छी शिक्षा देना, बच्चों को वैल्यू प्रोवाइड करना। अगर मैं आपको अच्छा पढ़ाऊंगा तो आप अल्टीमेटली मेरी क्लास में आओगे या नहीं आओगे? आपको बारह घंटे बैठा के रखना वो एक क्लास है, उसके लिए मेहनत लगती है। लेकिन ये फूफा मदारी वाला काम तो वो बंदर है, नचाता है इसको, है ना, मदारी है जैसे बंदर को नचा के भीड़ इकट्ठी कर लेता है, वो काम तो नहीं है। और ये चीज आप लोगों को भी बहुत अच्छे से पता है कि इस तरीके की एक्टिविटी से बच्चे एक टाइम के लिए एंटरटेन तो जरूर हो जाएंगे, लेकिन वो कुछ सीखेंगे नहीं। हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है आपके लर्निंग आउट पर, आउटकम पे काम करना। आप लोगों के लर्निंग आउटकम पे काम करना कि बेटा आप आ रहे हो हमारी क्लास में, एक घंटा आप हमें डिवोट कर रहे हो, सवा घंटा हमें डिवोट कर रहे हो, तो आपको क्लास खत्म करने के बाद ये रियलाइज हो कि यार मैंने कुछ सीखा। जैसे होता है ना, हम, हम कोई मूवी देखते हैं, ठीक है, लास्ट सिर्फ दो मिनट एक छोटी सी एग्जांपल, उसके बाद क्लास को खत्म करते हैं। आप कोई मूवी देखते हो, आपने दो घंटे मूवी देखी और एंड में आपको ना जब मूवी खत्म हुई तो ना आपको एक अलग सेटिस्फेक्शन मिली, फील गुड हो, चाहे वो कोई मर्डर मिस्ट्री हो, चाहे वो सस्पेंस थ्रिलर हो, एकदम से एंड में आके आपका दिमाग फट गया, यार ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। और वो उसके बाद ना कितनी देर आपके दिमाग में चलती रहती है। जैसे मैंने देखा चेस्टनट, एक वेब सीरीज आई थी चेस्टनट मैन, बहुत देर पहले मैंने उसको विंग वॉच किया, बहुत लंबी सीरीज थी छह सात घंटे की, लेकिन मैंने वन टाइम में उसको देखा, मतलब वो इतनी ज्यादा, इतना ज्यादा मैं उसमें घुस गया, मुझे टाइम का पता नहीं चला। मैंने उस चेस्टनट मैन को पूरा खत्म कर दिया, जब वो एंड में ब्लास्ट हुआ ना तो एकदम से मेरे को लगा यार दिमाग के अंदर दस दिन तक वो वेब सीरीज चलती रही।
तो उसी तरीके से जो एक सेटिस्फेक्शन है ना, वही ऑब्जेक्टिव मेरा आपको मेरी क्लास में है कि जब आप क्लास खत्म करके जाओ ना तो आपको एक एक सेटिस्फेक्शन हो, आपको लगे कि यार मैंने यहाँ पर जो टाइम दिया है ना वो मेरा वेस्ट नहीं हुआ, टीचर ने इधर उधर की बातें नहीं सुनाई, टीचर ने अपनी बड़ाइयां नहीं की, टीचर ने अपनी बात कम की है और हमें इंप्रूव करने पे, हमारे एनहांसमेंट करने के, हमारे करियर की बात ज्यादा की। याद रखिए, एक टीचर, अच्छा टीचर वही होता है जो अपनी बात कम और आपकी ज्यादा करता है। वो टीचर जो अपनी बात ज्यादा और टीचर बच्चों की कम करता है, वो कभी अच्छा टीचर नहीं हो सकता। तो ये था बेटा आज का छोटा सा session. उम्मीद करता हूं इस session से आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको सीखने को मिला है तो आप YouTube की वीडियो के नीचे जरूर से इसके बारे में कमेंट कर सकते हो। इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप Unacademy से डाउनलोड कर सकते हो। क्लास के एक डेढ़ घंटे के बाद आपको इसकी पीडीएफ ही मिल जाएगी। कल शाम को सवा सात बजे रिसर्च को भी इसी तरीके से डिकोड करेंगे। रिसर्च के टॉप सेवन टॉपिक्स बताऊंगा, आठ दस क्वेश्चन बताऊंगा और उसकी भी अलग अलग अप्रोचेस पे काम करेंगे। मतलब ये सात दिन, आठ दिन, बारह घंटे आप मुझे दे दीजिए, पेपर वन एकदम से घुसा दूंगा आपके दिमाग में, पेपर वन पूरे का पूरा डिकोड कर दूंगा। ठीक है जी। So that's all for all, thank you so much, God bless you अपना टाइम देने के लिए। उम्मीद करता हूं ये session आप लोगों को प्रोडक्टिव लगा होगा। इसी तरीके से, नहीं नहीं कंप्लीट नहीं हुआ बेटा, मतलब ये सीरीज है जिसको हम कवर करने वाले हैं। अब ऐसा थोड़ी है सारी टीचिंग खत्म हो जाएगी, मैंने आपको एक रोड मैप दे दिया है। अब आप इन चीजों को पढ़िए, नोट्स हैं आपके पास, PYQ हैं। The ultimate objective is to decode the series, मतलब सिलेबस को डीकोड करना है, चीजों को अंडरस्टैंड करना है और इन टॉपिक्स को जरूर से पढ़ के जाइए जिन बच्चों का सेट का एग्जाम भी है। ठीक है, चलिए शुक्रिया, thank you so much, bye bye, take care.